में एसएससी और बीएसएससी के बहुत सारे एग्जामिनेशन कंडक्ट होने जा रहे हैं, तो उसी को मद्देनजर रखते हुए यहाँ पर जनरल स्टडीज के हर एक सेक्शन का फटाफट रिवीजन हम SSC घटनाचक्र वाली बुक से करेंगे। और अगर आपने इतना कर लिया तो आपसे जनरल स्टडीज के एक भी प्रश्न एग्जामिनेशन में नहीं छूटेंगे। स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल परीक्षा हॉल 24/7 पे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में परीक्षा हॉल 24/7 को शेयर कीजिएगा। आज बायोलॉजी सेक्शन में मेरा दूसरा मैराथन है, तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले हमने नर्वस सिस्टम तक कंप्लीट किया था, यानी कि तंत्रिका तंत्र तक कंप्लीट किया था। आशा करते हैं कि आपने उसे जरूर देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो जाकर के जल्दी से उसे कवर कीजिए, आपसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे। यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे पाचन तंत्र को, यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम को। क्या करेंगे? पाचन तंत्र यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम। अब डाइजेशन क्या होता है, डाइजेशन की आवश्यकता क्यों है, डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में हम डिटेल में थ्योरी में करेंगे। बाद बाकी यहाँ पर जो है सब कुछ अच्छे से प्रश्नों के माध्यम से करेंगे। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी आहार नालिका है? Which among the following is food tube. देखिए, डाइजेस्टिव सिस्टम में जो डाइजेशन है वो मुख से स्टार्ट हो जाता है, यानी कि बकल कैविटी से स्टार्ट हो जाता है, और ये फिर बकल मुख गुहा में, मुख गुहा में जो होता है टीथ होता है, सेलेवरी ग्लैंड ग्लैंड्स होता है, जीभ होता है। उसके बाद यहीं से पाचन स्टार्ट होकर के भोजन जो है एक ट्यूब के माध्यम से, एक ट्यूब के माध्यम से, एक नली के माध्यम से स्टमक के पास पहुंचता है, और इस नली को कहा जाता है ईसोफेगस, यानी कि ग्रास नली, ग्रसिका, इसी को कहा जाता है। बिल्कुल आप लोग समझ गए होंगे ईसोफेगस, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है। जैसा कि मैंने आपको कहा, बकल कैविटी यानी कि मुख गुहा में सेलिवरी ग्लैंड्स होते हैं, जिसे लार ग्रंथि कहा जाता है। वहां से लार का सिक्रेशन होता है, लार रिलीज किया जाता है, और उस लार में स्टार्च, भोजन के स्टार्च को पचाने के लिए एंजाइम होता है, जिस एंजाइम का नाम टाइलिन है, या फिर इसी को सेलिवरी एमाइलेज भी कहा जाता है, यानी कि लारिया एमाइलेज। यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला जो सवाल है हमारा कि लार में मौजूद एंजाइम क्या होता है। लार में मौजूद एंजाइम टाइलिन है, जिसे कि सेलिवरी एमाइलेज भी कहा जाता है, लारिया एमाइलेज भी कहा जाता है, कोई दिक्कत नहीं। कशेरुकी उदर का मूलभूत कार्य क्या है? तो याद रखिएगा, कशेरुकी यानी कि जो वर्टिब्रेट्स हैं, जो हम लोग हैं, इसका जो उदर है, जो स्टमक है, इसका मूल कार्य क्या है? तो इसका मूल कार्य है भंडारण का। क्या? भंडारण, स्टोरेज इसका मूल कार्य है। समझ में आया? चलिए, कशेरुकियों में जो उदर ग्रास नली, उदर ग्रास नली ईसोफेगस तथा आंत इंटेस्टाइन के मध्य स्थित पाचन तंत्र का विशेष विशेष भाग है आपका उदर, जिसका मूलभूत कार्य भंडारण होता है। हालांकि मानव में प्रोटीन का पाचन अमाशय या उदर से ही प्रारंभ हो जाता है। प्रोटीन का पाचन अमाशय या फिर उदर से ही हो जाता है। प्रोटीन का पाचन कौन सा एंजाइम करवाता है? तो याद रखिएगा पेप्सिन। कौन सा? पेप्सिन जो है वो प्रोटीन का पाचन करवाता है। अमाशय में आमाशय में कौन सा एंजाइम है प्रोटीन को पाचन करने में मदद करता है? तो ये है आपका पेप्सिन, ठीक है, पेप्सिन। चलिए, पेप्सिन नामक एंजाइम का स्रावन उदर या आमाशय में होता है। यह प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है। इसकी सहायता से प्रोटीन छोटे-छोटे पेप्टाइड्स में टूट जाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। पेप्सिन किसका पाचन करता है भाई साहब? पेप्सिन जो है उदर में, स्टमक में प्रोटीनों का पाचन करता है, बिल्कुल सही बात। अगला देखिए, प्रोटीन के पाचन के लिए जिम्मेदार अग्नाशयी रस में कौन सा एंजाइम मौजूद है? देखिए, अग्नाशयी रस का मतलब है पेंक्रियाटिक जूस, ठीक है, तो पेंक्रियाटिक जूस पेंक्रियाज से इसका रिलीज, अ, सेक्रेशन होगा, पेंक्रियाज यानी कि अग्नाशय से, और अग्नाशयी रस में बहुत सारे एंजाइम होते हैं, जिसमें से कि ट्रिप्सिन एंजाइम जो है, जिसमें से ट्रिप्सिन एंजाइम है, ये प्रोटीन के पाचन में ट्रिप्सिन एंजाइम मददगार होता है, जो कि अग्नाशयी रस से निकलता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ट्रिप्सिन एंजाइम, ठीक है, ट्रिप्सिन एंजाइम प्रोटीन के पाचन में ट्रिप्सिन तथा पेप्सिन दोनों भाग लेते हैं। ट्रिप्सिन का स्रावन, ट्रिप्सिन जो कहाँ से निकलता है? अग्नाशय से, जबकि पेप्सिन कहाँ से निकलता है? पेप्सिन का स्रावन आंत में होता है। एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट तथा स्टार्च को ग्लूकोज में तोड़ता है। एमाइलेज जो है, यहाँ पर एमाइलेज जो है ये क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट तथा स्टार्च को ग्लूकोज में तोड़ता है, ठीक बात है। चलिए आगे देखते हैं। यदि उदर में किसी भी हाइड्रोक्लोरिक एसिड का उत्पादन ना हो तो कौन सा एंजाइम कार्य नहीं करेगा? देखिए, उदर यानी कि स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl का वहां पर उत्पादन होता है। कहा जा रहा है कि अगर HCl का उत्पादन नहीं होगा तो बताइए कौन सा एंजाइम काम ही नहीं करेगा। तो याद रखिएगा, अगर HCl यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड का उत्पादन ना हो स्टमक के द्वारा तो पेप्सिन एंजाइम जिसका काम होता है प्रोटीन को पचाने का, वो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो पेप्सिन एंजाइम जो है ये काम नहीं करेगा अगर हाइड्रोक्लोरिक एसिड वहां से रिलीज नहीं हो स्टमक के द्वारा। तो इतना इंपॉर्टेंस है हाइड्रोक्लोरिक एसिड का, ठीक है। अब देखिए, वसा का पाचन करने वाला एंजाइम लाइपेज, तो यहां से ये याद रखना है कि लाइपेज जो है वसा का पाचन करने वाला एंजाइम है, ठीक है, वसा यानी कि फैट का। तो बताइए ये लाइपेज कहां से स्रावित होता है, इस लाइपे, लाइपेज जो है कहां से सिक्रेट होता है, ठीक है। तो हमने भी आपको बताया पेंक्रियाज से ट्रिप्सिन याद रखिएगा, उसके साथ साथ लाइपेज याद रखिएगा। ट्रिप्सिन का काम होता है प्रोटीन को पचाने का, लाइपेज का काम होता है वसा को पचाने का। लाइपेज मतलब लिपिड जैसा आपको याद आ रहा होगा, तो ये है वसा को पचाने का काम आपका करता है लाइपेज, जो कि कहां से निकलता है, जो कि निकलता है अग्नाशय से, ठीक है। The main, the main protein found in milk, दूध में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा है? तो दूध में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन है कैसीन प्रोटीन। याद रखिएगा, दूध में पाया जाने वाला प्रोटीन है कैसीन प्रोटीन। दूध में कैसीन नाम का प्रोटीन उपस्थित होता है। इसी प्रोटीन के कारण दूध का रंग सफेद होता है। गाय के दूध के हल्के पीले रंग, देखिए गाय का दूध का रंग पूरा सफेद नहीं होता है, हल्का पीला होता है। और याद रखिएगा कि इस हल्के पीले रंग का कारण है कैरोटीन प्रोटीन की उपस्थिति। किसकी? कैरोटीन प्रोटीन की उपस्थिति। अच्छा, कैरोटीन जो है एक हाइड्रोकार्बन होता है, ये भी याद रख लीजिएगा, हाइड्रोकार्बन होता है। इसके अलावे बीटा लैक्टोग्लोबिन और अल्फा लैक्टो लैक्टाब्लूमिन जो है नामक प्रोटीन भी इसमें पाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए, अमाशय में, स्टमक में दूध का फटना कौन सी, दूध का फटने फटना की प्रक्रिया जो है किसके कारण होता है? अमाशय में दूध का फटना रेनिन की प्रक्रिया के कारण होता है। ठीक है, याद रखिएगा, अमाशय में यानी कि स्टमक में दूध का फटना की फटने की प्रक्रिया किसके कारण? तो याद रखिएगा रेनिन के कारण। देखिए, शिशुओं के जठर रस, शिशुओं के जठर रस में रेनिन नामक एंजाइम के कारण अमाशय में यानी कि स्टमक में दूध के फटने की क्रिया होती है। याद रखिएगा, देखिए बच्चे जब दूध पीते हैं तो वो किसी तरह से अगर वॉमिट वगैरह करते हैं तो आप देखेंगे कि दूध जो है दही जैसा निकल रहा है, तो वो दूध फट गया। किस कारण से फटा? रेनिन एंजाइम के कारण। ठीक है, रेनिन एंजाइम के कारण, याद रखिएगा। आगे देखिए, कहा जा रहा है कि किसको आमतौर पर मिल्क शुगर भी कहा जाता है। बताइए इसमें से किसे आमतौर पर मिल्क शुगर, दुग्ध शर्करा भी कहा जाता है? तो याद रखिएगा लैक्टोज को। किसे? लैक्टोज को दुग्ध शर्करा, मिल्क शुगर भी कहा जाता है। याद रखिएगा लैक्टोज को दुग्ध शर्करा, मिल्क शुगर भी। उसके अलावे यह भी याद रख लीजिएगा लैक्टोज जो है एक डाइसैकेराइड है। बस इतना याद रख लीजिए। अभी डाइसैकेराइड क्या है, पॉलीसैकेराइड क्या है, ओलिगोसैकेराइड क्या है, ये अभी हम नहीं बताने वाले। बस ये याद रखिए कि जो मिल्क शुगर में लैक्टोज है वो एक डाइसैकेराइड है। ठीक है, चलिए आगे देखिए मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड तो हमने देख लिया, मोनोसैकेराइड जो कि एक कार्बनिक अणु है वो किस सब, किस समूह से संबंधित है? मोनोसैकेराइड किस समूह से संबंधित है? तो ये कार्बोहाइड्रेट है, तो कार्बोहाइड्रेट समूह से संबंधित है भाई साहब। सैकेराइड है, ग्लूकोज हुआ, स्टार्च हुआ, ये सब क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स ही तो है। चलिए, दूध को दही में बदलने में, दूध को दही में बदलने में उपयोग किए जाने वाले उत्प्रेरक कैटलिस्ट का नाम बताइए। तो दूध को दही में बदलने का काम लैक्टेज कैटलिस्ट के कारण होता है। ठीक है, याद रखिएगा लैक्टेज के कारण दूध से दही बनने की प्रक्रिया किसके कारण? लैक्टेज के कारण। ठीक है, उसके बाद लैक्टोबैसिलस बन जाने के कारण, वो जो बैक्टीरिया है उसके कारण दूध से दही बन जाता है। ठीक है, दही बनाने में, दही बनाने में कौन सी बैक्टीरिया सहायक होती है? तो याद रखिएगा दही बनाने में लैक्टोबैसिलस एसिडोफाइलस, लैक्टोबैसिलस एसिडोफाइलस दही बनाने में कौन सी बैक्टीरिया सहायक है? लैक्टोबैसिलस एसिडोफाइलस, ठीक बात है। चलिए, निम्न में से कौन दूध के खट्टे होने को प्रेरित करता है? तो लैक्टिक एसिड। दूध जो दूध का खट्टा होना किसके कारण? लैक्टिक एसिड के कारण। दूध का खट्टा होना लैक्टिक एसिड के कारण। और मानव शरीर के बॉडी में भी लैक्टिक एसिड बनता है। कब? जब ऑक्सीजन की पूर्ण, मतलब ऑक्सीजन जितना हमारे बॉडी को चाहिए, अगर उतना ऑक्सीजन हमारे बॉडी को नहीं मिल पा रहा है तो आपके बॉडी में लैक्टिक एसिड बनने लगेगा और लैक्टिक एसिड बनेगा तो थकान, फटीग, सर दर्द, बदन दर्द, दिन भर नींद आना, ये सब लैक्टिक एसिड के कारण होता है। तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन लीजिए, रेस्पिरेशन कीजिए, सवेरे के टाइम पे मॉर्निंग वॉक कीजिए, जिससे आपको ऑक्सीजन की पूर्ति हो जाए, ठीक है। चलिए, हमारी आंतों में, आंत यानी कि इंटेस्टाइन में पाया जाने वाला बैक्टीरिया कौन सा है जो हमें खाना पचाने में मदद करता है? तो देखिए, सारे के सारे बैक्टीरिया हैं वो हार्मफुल ही नहीं होते हैं, बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं जो कि हमारे लिए फायदेमंद भी हैं। तो याद रखिएगा, लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस जो कि हमारे इंटेस्टाइन में पाया जाता है, वो उसी के कारण वो बैक्टीरिया खाना पचाने में मदद करता है, ठीक है, खाना पचाने में मदद करता है लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस, और इसी बैक्टीरिया के कारण दूध से दही भी बनता है। हमारी आंतों और शरीर के अन्य भागों में लैक्टोबैसिलस एसिडोफाइलस एक बैक्टीरिया है जो स्वाभाविक रूप से पाचन तंत्र में शर्करा को तोड़ने में सहायता करता है, जैसे कि लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में, ठीक है। दूध में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो याद रखिएगा, दूध में पाया जाता है लैक्टिक एसिड। कौन सा एसिड? लैक्टिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। और अगर लैक्टिक एसिड ज्यादा हो गया तो दूध खट्टा हो जाएगा, ठीक है। तो दूध में लैक्टिक एसिड या फिर इसी को लैक्टेट भी कहा जाता है। इसकी उपस्थिति मुख्य रूप से लैक्टिक बैक्टीरिया के कारण होती है। लैक्टिक बैक्टीरिया दूध में उपस्थित लैक्टोज का फर्मेंटेशन कर देता है, जिसके परिणाम स्वरूप लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है, ठीक है। यदि दूध को ग्रीष्मकाल यानी कि गर्मी के दिनों में फ्रिज के बाहर रखा जाए तो वह खट्टा हो जाता है। किसके कारण? तो याद रखिएगा, लैक्टिक एसिड में लैक्टोज शर्करा का रूपांतरण के कारण, ठीक है। तो ये इस कारण से दूध खट्टा हो जाता है, ठीक है। चलिए, प्रोटीनों का निर्माण, प्रोटीनों का निर्माण किससे होता है? तो प्रोटीनों का निर्माण एमिनो एसिड से होता है। एक यूनिट प्रोटीन कितने प्रोटीन, कितने यूनिट एमिनो एसिड मिल करके एक यूनिट प्रोटीन बनाता है? तो याद रखिएगा, 20 एमिनो एसिड्स मिल करके एक यूनिट प्रोटीन का निर्माण करता है। 20 एमिनो एसिड्स मिल करके एक यूनिट प्रोटीन का निर्माण करता है। आगे चलिए देखते हैं, प्रोटीन्स कितने एमिनो एसिड से मिलकर बना होता है? तो देखिए सवाल आ गया, 20 एमिनो एसिड से मिलकर के बनता है, ठीक है। निम्नलिखित में से वह कौन सा आवश्यक तत्व है जिसका उपयोग पौधे प्रोटीन संश्लेषण में करते हैं? देखिए इसके तो हम लोग जानते हैं कि पौधों के लिए, पौधों के लिए आपको पता होगा नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, ये सब जो है एक फर्टिलाइजर की तरह भी काम करता है और बहुत जरूरी है पौधे के लिए। तो याद रखिएगा पौधे, पौधे नाइट्रोजन जो एक तत्व है, जो एलिमेंट है, इसका उपयोग पौधे प्रोटीन संश्लेषण में करते हैं। किसमें? प्रोटीन संश्लेषण में पौधे नाइट्रोजन की उप, क्या बोलते हैं, नाइट्रोजन प्रोटीन संश्लेषण का उपयोग नाइट्रेट, नाइट्, नाइट्रोजन के लिए करते हैं, ठीक है। अब देखिए याद रखिएगा कौन सा तत्व, तो नाइट्रोजन। अब, अब जिस, जिस पौधे को नाइट्रोजन की, जैसे पूरा वायुमंडल में नाइट्रोजन फैला हुआ है, तो पौधों, पौधे के लिए तो नाइट्रोजन आ, मिलना आसान है, ऐसा बात नहीं है। पौधों के अंदर भी बहुत से मैकेनिज्म है जिसके द्वारा पौधे वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रेट में कन्वर्ट करते हैं, जिसे नाइट्रोजन फिक्सेशन कहा जाता है, ठीक है। तो ये दाल के पौधे, जो दलहनी पौधे होते हैं, उसके जड़ों में ये एक बैक्टीरिया पाया जाता है, वो ये काम करता है। ये सब हम डिटेल में प्लांट किंगडम, प्लांट बॉटनी में पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, एमिनो एसिड, एमिनो एसिड्स जो है वो किसका निर्माण खंड है बताइए। Amino acid are the building blocks of protein, ये तो आपको पता होगा, ठीक है। प्रोटीन एमिनो एसिड से मिलकर बना होता है, ठीक बात है। कोलेजन क्या है? तो कोलेजन एक प्रकार का प्रोटीन है, याद रखिएगा। कोलेजन क्या है? विटामिन है, वसा है, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है। तो याद रखिएगा कोलेजन एक प्रकार का प्रोटीन है। क्या? कोलेजन एक प्रकार का प्रोटीन है, ठीक है। अचानक से पूछ लिया जाए तो आप याद रखिएगा। कोलेजन एमिनो एसिड से बना एक प्रोटीन है जिसमें कुछ विशिष्ट एमिनो एसिड्स जैसे कि ग्लाइसिन, प्रोलाइन, हाइड्रोक्सीप्रोलाइन और अर्ज, अर्जिनाइन होते हैं। याद रखिएगा कोलेजन एमिनो एसिड से बना हुआ एक प्रोटीन है जिसमें कुछ स्पेशल एमिनो एसिड के नाम याद रख लीजिएगा, ग्लाइसिन है, प्रोलाइन है, हाइड्रोक्सी प्रोलाइन है और अर्जिनाइन है। कोलेजन विशेष रूप से स्तनधारियों के मांस और संयोजी ऊतकों में पाया जाता है। अब संयोजी ऊतक कौन-कौन से, ये तो आपको पता होगा। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है तरल संयोजी ऊतक, जो कि आपका ब्लड है, लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू। उसके बाद आपको पता होगा कि जो लिगामेंट है ये भी संयोजी ऊतक है। आप जानते होंगे टेंडन, ये सब संयोजी ऊतक है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए कहा जा रहा है कि शरीर, शरीर, आ, प्रो, शरीर में प्रोटीन की गंभीर कमी के कारण कौन सी बीमारी होती है? तो याद रखिएगा अगर हमारे शरीर में प्रोटीन की कमी हो तो क्वाशियोरकर बीमारी होती है। क्या? क्वाशियोरकर बीमारी होती है। शरीर में प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकर रोग होता है। इस रोग से सर्वाधिक बच्चे प्रभावित होते हैं और इसके कारण कुपोषण से ग्रसित हो जाते हैं, ठीक है। चलिए, निम्न में किस पाचन अंग में अम्ल होता है? तो ये तो आपको पता होगा कि जो स्टमक है, अमाशय है, वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड को रिलीज करता है, तो अमाशय में, स्टमक में अम्ल होता है, एसिड होता है। और अगर हाइड्रोक्लोरिक एसिड ना हो तो पेप्सिन, जिसका काम प्रोटीन पचाने का होता है, वो काम करना बंद कर देगा, ठीक है। जठरीय पाचन, देखिए जठरीय पाचन प्रभावी ढंग से कब होता है? जठरीय पाचन यानी कि गैस्ट्रिक जो, जो डाइजेशन है, तो ये प्रभावी ढंग से अम्लीय माध्यम में होता है। कब होता है? अम्लीय माध्यम में, ठीक है, याद रखिएगा। जठरीय पाचन यानी कि जो गैस्ट्रिक डाइजेशन है की क्रिया के दौरान अमाशय में पेप्सिन और हाइड्रोक्लोरिक एसिड की उपस्थिति प्रोटीन आदि के पाचन हेतु एक प्रभावी माध्यम बनाती है। पेप्सिन एंजाइम की क्रिया HCl की उपस्थिति से बढ़ जाती है। याद रखिएगा, पेप्सिन एंजाइम जो भी काम करता है HCl की उपस्थिति में वो बहुत तगड़ा काम करना शुरू कर देता है और गैस्ट्रिक पाचन यानी कि गैस्ट्रिक डाइजेशन जो है HCl की उपस्थिति के कारण प्रभावी ढंग से काम करता है एसिडिक मीडियम में, ठीक है। चलिए, निम्न में कौन सा अंग हाइड्रोक्लोरिक एसिड का स्राव करता है जो कि हमारे शरीर को रोग कारक जीवाणु को मारने में सहायक होता है? तो बताइए कौन सा अंग HCl का स्राव करता है और ये HCl हमारे शरीर में जो भोजन के साथ कुछ जीवाणु बैक्टीरिया आ जाते हैं उसको वहां पर वो मार देता है। तो कहां पर ये HCl का स्राव होता है? तो ये है आपका स्टमक में, ठीक है, अमाशय में। चलिए चलिए आगे देखते हैं। अगला सवाल देखिए कि पेप्टिक अल्सर के लिए कौन सा जीवाणु जिम्मेदार है? पेप्टिक अल्सर अगर किसी को है तो इसका मतलब है कि उसको कौन सा जीवाणु उस पर अटैक किया है? तो याद रखिएगा हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। कौन सा? हेलिकोबैक्टर पाइलोरी जीवाणु जो है उसके कारण पेप्टिक अल्सर हो जाता है। अब पेप्टिक अल्सर में क्या होता है? पेट में जलन होना, आपके स्टमक की जो आ, आ, क्या बोलते हैं वॉल्स है, जो दीवार है, उसमें लाइनिंग, उसमें जो लाइनिंग है उसमें घाव हो जाता है और घाव हो जाने के कारण ब्लड वहां से निकलना शुरू हो जाता है। तो देखिए बहुत खतरनाक बीमारी है। पेप्टिक अल्सर में पेट में जलन होगा, स्टमक की जो लाइनिंग्स है उसमें घाव हो जाता है, जो जो उसमें रेसे हैं उसमें घाव हो जाता है, ब्लड वहां से निकलने लगता है और इससे बहुत तगड़ा वाला मतलब बीमारी एक तरह से कह सकते हैं। इस रोग का कारण हेलिकोबैक्टर पाइलोरी नामक जीवाणु है। चलिए, निम्न में कौन सा सामान्य परिस्थितियों में अमाशय के आंतरिक अस्तर की हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रक्षा करता है? तो याद रखिएगा जो हमारा म्यूकस है, म्यूकस यानी कि श्लेष्मा है। अब हाइड्रोक्लोरिक एसिड अमाशय क्या करता है? रिलीज करता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड की उपस्थिति में जो पेप्सिन एंजाइम है या फिर जो जठरीय पाचन है वो तेजी से होने लगता है, ठीक है। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो वो बहुत तगड़ा वाला एसिड है भाई साहब, अगर इसका इसके लिए वहां पर कोई अच्छे से व्यवस्था ना करी जाए तो ये पूरा पेट ही जला देगा। तो इस हाइड्रोक्लोरिक एसिड से कौन रक्षा करता है? तो याद रखिएगा म्यूकस, श्लेष्मा, ठीक है। श्लेष्मा जो है म्यूकस है, सामान्य परिस्थितियों में आमाशय के आंतरिक अस्तर यानी कि inner lining of the stomach की हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रक्षा करता है। आमाशय में प्रोटीन का पाचन प्रारंभ हो जाता है। याद रखिएगा ये पूछा जाता है कि बताइए प्रोटीन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? तो आमाशय से, स्टमक से, और वहां पर पेप्सिन एंजाइम के कारण। छोटी आंत की भीतरी दीवारों में हजारों अंगुलियों के आकार की अधोसंरचनाएं पाई जाती है, इन्हें क्या कहा जाता है? देखिए छोटी आंत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में बिलाई करके, याद रखिएगा विली, विली जो होता है पाए जाते हैं। और विली का स्ट्रक्चर कैसा होता है तो छोटी उंगलियों के जैसा, उंगलियों के जैसा छोटी ये विलय होता है और ये पाया जाता है संरचना कहाँ पर, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। छोटी आंत की भीतरी दीवारों में छोटी-छोटी अनेक उंगली के समान उभरी हुई संरचनाएं पाई जाती हैं, इन्हें विली कहते हैं। और इनके कारण छोटी आंत का आंतरिक क्षेत्रफल बहुत बढ़ जाता है, यानी कि सरफेस एरिया जो है वो बहुत बढ़ जाता है। और फिर सरफेस एरिया ये बढ़ा देगा तो भोजन का जो अवशोषण है, भोजन का जो एब्जॉर्प्शन है, पचे हुए भोजन का, भोजन का फिर से ये क्या करता है, विली के माध्यम से, स्मॉल इंटेस्टाइन विली के माध्यम से उसका अवशोषण करता है, एब्जॉर्प्शन करता है और यहीं से पाचक रस यानी कि डाइजेस्टिव जूस जो होते हैं इसका स्राव भी होता है, ठीक है। हमारे शरीर में ग्लूकोज का संचय किस रूप में किया जाता है? हमारे शरीर में ग्लूकोज का संचय जो है वो ग्लाइकोजन के रूप में किया जाता है। हमारे शरीर में ग्लूकोज का संचय ग्लाइकोजन के रूप में किया जाता है, याद रखिएगा। ऊर्जा जरूरतों का 70% कहां से पूरा होता है? तो याद रखिएगा हमारे एनर्जी रिक्वायरमेंट का 70% कार्बोहाइड्रेट से पूरा होता है, ठीक है। कहां से? कार्बोहाइड्रेट से पूरा होता है। चलिए देखिए, दीर्घकालिक ऊर्जा भंडारण के लिए अधिकांश जानवरों के द्वारा इस्तेमाल अणु कौन सा है? तो देखिए दीर्घकालिक ऊर्जा भंडारण या फिर कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म एनर्जी स्टोरेज के लिए जानवर, अधिकांश जानवर जो है किस द्वारा इस्तेमाल अणु जो है वो आपका फैट है। फैट के रूप में लॉन्ग टर्म एनर्जी स्टोरेज किया जाता है, ठीक है। लॉन्ग टर्म एनर्जी स्टोरेज करना है तो फैट के रूप में बहुत सारे जानवर करते हैं, वसा के रूप में। मानव शरीर में उस एंजाइम का नाम बताएं जो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है। तो देखिए ये जो एमाइलेज है ना, एमाइलेज है, ये क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने में मदद करता है। और कार्बोहाइड्रेट, याद रखिएगा इस बात को। चलिए, निम्नलिखित में से किस रूप में हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट जमा होता है? अच्छा, किस रूप में कार्बोहाइड्रेट जमा होता है? तो इसका सही जवाब है, अभी हमने देखा ग्लाइकोजन के रूप में, ग्लूकोज भी एक कार्बोहाइड्रेट तो ग्लाइकोजन के रूप में, ठीक है। किस श्रेणी के यौगिक ऊर्जा के सर्वाधिक संकेंद्रित स्रोत होते हैं? Which category of compound is the most concentrated energy source? तो देखिए जो फसा है ना, फसा बोल रहे हैं, वसा जो है, जो फैट्स है, ये आपका क्या करता है, मोस्ट कंसंट्रेटेड एनर्जी सोर्स है वसा, ठीक है। एक ग्राम प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट में लगभग चार किलो कैलोरी, जबकि एक ग्राम वसा से 9 किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। याद रखिएगा, एक ग्राम प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट से लगभग 4 किलो कैलोरी एनर्जी, जबकि एक ग्राम फैट से अगर आपका फैट बर्न होता है तो 9 किलो कैलोरी ऊर्जा वहां से आपको प्राप्त होती है। तो स्टार्च एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, ये आपको पता है। आहार में लवण का, जो आहार में जो सॉल्ट होता है, जो लवण है, उसका मुख्य उपयोग क्या है? तो याद रखिएगा आहार में लवण का मुख्य उपयोग है भोजन के पाचन के लिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना। इसका मतलब क्या है कि अगर आपको एसिडिटी, कहता है ना कि आपको एसिडिटी हो गया, तो एसिडिटी का मतलब क्या है कि एचसीएल का ज़्यादा रिलीज हो जाना, एचसीएल ज़्यादा रिलीज होना। तो अगर आपके आहार में सही मात्रा में लवण है, नमक है, सॉल्ट है, या फिर किसी भी प्रकार का पिकल्स वगैरह, अचार, ये सब, तो एच सी एल को की लघु मात्रा मतलब एच सी एल बहुत ज्यादा पैदा वहां से नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, लिपिड क्या है। तो लिपिड क्या है? लिपिड जो होता है cholesterol, trans fat, fatty acid, ये सब क्या है? लिपिड के प्रकार हैं, वसा के, फैट्स के प्रकार हैं, ठीक है, लिपिड्स। देखिए हमारे भोजन के सारे तैलीय व चर्बी युक्त अर्थात चिकनाई वाले घटक लिपिड्स होते हैं, ठीक है। चिकनाई वाले, स्मूथ वाले घटक जो होते हैं, जो कंपोनेंट होते हैं वो लिपिड्स होते हैं। इसका महत्व संचित भोजन के रूप में अधिक होता है। घी, तेल, चर्बी, कोलेस्ट्रॉल, ट्रांस फैट, इस फैटी एसिड, ये सब लिपिड के ही प्रकार हैं। कोलेस्ट्रॉल को कोलेस्ट्रॉल संश्लेषित किया जाता है, ठीक है। कोलेस्ट्रॉल का संश्लेषण यानी कि कोलेस्ट्रॉल का सिंथेसिस कहां पर किया जाता है, ठीक है। तो कोलेस्ट्रॉल का सिंथेसिस होता है हमारे लीवर में, याद रखिएगा। कोलेस्ट्रॉल का संश्लेषण होता है लीवर में यानी कि यकृत में, ठीक है, यकृत में। चलिए आगे देखते हैं, कोलेस्ट्रॉल एक प्रकार का लिपिड है। मनुष्य के हृदय रोगों से इसका सीधा संबंध है कोलेस्ट्रॉल का। अगर ज्यादा अमाउंट में कोलेस्ट्रॉल हो जाए, लिपिड्स हो जाए, तो आपके ब्लड वेसल्स में क्या होगा, ये जमना शुरू हो जाता है। और अगर ब्लड वेसल्स में ये जमने लगेगा तो जो ब्लड का ट्रांसपोर्टेशन है वो उस पर उसको ब्लॉक करेगा। और अगर ब्लड का ट्रांसपोर्टेशन ब्लॉक हो जाता है, अगर उसके मार्ग में अवरोध आएगा तो वहां से क्या होगा, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन सही नहीं होगा, हार्ट के पास ब्लड सही से नहीं पहुंचेगा और हार्ट अटैक आने की संभावना हो जाती है, हृदय रोग। इसीलिए कोलेस्ट्रॉल को कहा जाता है कि कोलेस्ट्रॉल कम हो। कोलेस्ट्रॉल कम कैसे होगा? फैटी चीजों को, वसीय युक्त चीजों को कम खाना होगा, ठीक है। चलिए, किस खाद्य घटक का सकल उष्मीय मान सबसे अधिक है? देखिए, which food component has the highest gross calorific value. अभी हमने देखा कि एक ग्राम फैट के जलने से लगभग 9 किलो कैलोरी एनर्जी उत्पन्न होती है, जबकि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट, एक ग्राम प्रोटीन के जलने से मात्र लगभग 4 किलो कैलोरी एनर्जी वहां से जनरेट होता है। तो यहां से क्या हो जाएगा, वसा हो जाएगा इसका सही जवाब कि सबसे ज्यादा एनर्जी वसा में है, ठीक है। कोलेस्ट्रॉल का संबंध किससे है? तो कोलेस्ट्रॉल का संबंध वसा से है, बिल्कुल सही बात है। कोलेस्ट्रॉल का संबंध वसा से है क्योंकि यह यौगिक सभी प्रकार के एनिमल फैट में पाया जाता है। कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल का रंग सफेद होता है। कोलेस्ट्रॉल का रासायनिक सूत्र है C twenty seven H forty five O H, यानी कि ये एक कार्बोहाइड्रेट है। रक्त में कोलेस्ट्रॉल की अत्यधिक मात्रा पाए जाने से हृदय संबंधी बीमारी बढ़ने होने की संभावना बढ़ जाती है। किण्वन एक प्रकार का क्या है? किण्वन यानी कि फर्मेंटेशन। तो फर्मेंटेशन एक प्रकार का अवायवीय श्वसन है, यानी कि अनएरोबिक रेस्पिरेशन है। अनएरोबिक रेस्पिरेशन है फर्मेंटेशन। जैसा कि आपने सुना होगा यीस्ट यानी कि खमीर, जो कि एक प्रकार का फंगस है। अब यीस्ट जो होता है उसमें फर्मेंटेशन होने के बाद अल्कोहल इंडस्ट्री में उसका उपयोग किया जाता है, वहां पर ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में उसका फर्मेंटेशन किया जाता है। तो अगर ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कुछ हो रहा है तो वो किस प्रकार का श्वसन है? अवायवीय श्वसन है, एनारोबिक श्वसन है, ठीक है। चलिए, अवायवीय स्थिति यानी कि एनारोबिक स्थिति में जैविक पदार्थ जो बायोलॉजिकल मटेरियल है उसके जीवाणु अपघटन को क्या कहा जाता है, उसके जीवाणु अपघटन को क्या कहा जाता है? तो याद रखिए अभी हमने कहा कि ये होता है किण्वन यानी कि फर्मेंटेशन। क्या होता है? किण्वन यानी कि फर्मेंटेशन होता है। ठीक है भाई साहब, चलिए निम्न में से किसमें प्रति ग्राम अधिकतम प्रोटीन मात्रा पाई जाती है? तो देखिए सेब, गेहूं, मूंगफली और सोयाबीन, इसके अगर आप समान मात्रा ले ले तो आपको सबसे ज्यादा प्रोटीन कहां से मिलेगा? सबसे ज्यादा प्रोटीन आपको सोयाबीन से मिलेगा। ठीक है भाई साहब, तो, तो इसका सही जवाब हो जाएगा सोयाबीन। चलिए, किण्वन के पश्चात सबसे व्यापक रूप से मोलासे का प्रयोग निम्न में से क्या तैयार करने के लिए किया जाता है? The most extensive use of molasses after fermentation is for producing, किसके लिए होता है? तो याद रखिएगा एथेनॉल के लिए। किसके लिए? एथेनॉल के तैयार करने के लिए। किण्वन के पश्चात सबसे व्यापक रूप से सीरा यानी कि मोलासे का प्रयोग एथेनॉल तैयार करने के लिए किया जाता है। C six H twelve O six ये ग्लूकोज है और इसका जब किण्वन होगा तो यहाँ पर इथेनॉल बनेगा भाई साहब, C two H five O H ethanol. ठीक है, याद रखिएगा, एथाइल अल्कोहल भी इसे कहते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए ऑक्सीडोरी, ऑक्सीडोरी, ऑक्सीडोरीडक्टेस ट्रांसफरेजेस हाइड्रोलिसिस किस वर्ग में आते हैं? तो ये सब जो हैं ये एंजाइम्स हैं। क्या है? ऑक्सीडोरीडक्टेस, ठीक है, ऑक्सी, ऑक्स, ऑक्सीरिडक्टेट्स होता है, ऑक्सीरिडक्टेट्स, ट्रांसफरेजेस, हाइड्रोलिसिस, तो ये सब जो है ना एंजाइम्स ग्रुप में आते हैं। ठीक है, ऑक्सी, ऑक्सीरिडक्टेस, ट्रांसफरेजेस, हाइड्रोलिसिस, ये सभी एंजाइम हैं। एंजाइम को छह प्रमुख वर्गों जैसे कि आ, क्या होता है, ऑक्सीडोरिडेटेस, ठीक है, ट्रांसफरेज, हाइड्रोलिसिस, लाइज, आइसोमरेज, लाइगेज, ये सब आपका एंजाइम की मतलब एंजाइम के परिवार हैं। ये सब क्या है? एंजाइम के वर्ग हैं। देखिए ये जो लाइगेज यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये डीएनए, डीएनए जो होता है, डीएनए का कोई सेगमेंट अगर डीएनए में किसी प्रकार का डिफॉर्मेशन हो जाए तो टूटने फूटने के दरमियान में लाइगेज क्या करता है, वहां एक कैटलिस्ट के ऊपर तरह कार्य करता है और वो डीएनए को सही करता है। ठीक है, यीस्ट यानी कि इसे हिंदी में खमीर कहा जाता है और यीस्ट एक प्रकार का फंगस है। याद रखिएगा फंगस यानी कि कवक। देखिए फंगस में फंजाई जो होता है वो यूनिसेल्युलर नहीं बल्कि मल्टी सेल्युलर होता है और यूकैरियोटिक सेल वाला होता है। लेकिन जो यीस्ट है ये अकेला है ऐसा फंगस जो कि यूनिसेल्युलर है। ठीक है, यूनिसेल्युलर है और इसका काम हम लोग किस लिए करते हैं, तो एल्कोहल इंडस्ट्री में यीस्ट का उपयोग किया जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट के पाचन का प्रमुख अंत उत्पाद होता है? तो याद रखिएगा कार्बोहाइड्रेट जब डाइजेस्ट होता है तो जो लास्ट प्रोडक्ट होता है, जो एंड प्रोडक्ट होता है वो आपका ग्लूकोज होता है और ग्लूकोज के बाद ही क्या होता है, एनर्जी बनने का काम शुरू होता है रेस्पिरेशन के द्वारा। ठीक है, चलिए आहार नली में यानी कि एलिमेंट्री कैनाल में जो पेशीय संकुचन होता है, जो पेशीय संकुचन होता है उसे पेरी पेरिस्टेलसिस कहा जाता है, क्रमाकुंचन गति कहा जाता है। वहां पर आहार नली में जो पेशीय संकुचन है उसे क्रमाकुंचन कहा जाता है, याद रखिएगा। एक वयस्क मनुष्य में, एक मनुष्य, एक वयस्क मनुष्य में कितने स्वदंत होते हैं, यानी कि इसे रदनक कहा जाता है, कैनाइंस, ठीक है। तो एक वयस्क मनुष्य में चार कैनाइंस होते हैं। कितने? चार कैनाइंस, यानी कि एक, दो जोड़ी, ठीक है, दो जोड़ी, दो जोड़ी यानी कि चार कैनाइंस होता है। देखिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा मैं बता दूं कि जो दांत होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, एक होता है इंसाइजर, एक कैनाइन, एक प्रीमोलर और एक मोलर। तो ये चार प्रकार के दांत होते हैं हर एक इंसान में। और बच्चों के अंदर, बच्चों के अंदर जो है डेंटल फॉर्मूला अलग होता है। एक किशोर का जो यंग जो जन लोग हैं उसके, उसका टीनेजर का डेंटल फॉर्मूला अलग होता है। एक जो पूरी तरह से एडल्ट होते हैं उसका डेंटल फॉर्मूला अलग होता है। पूरी तरह से एडल्ट लोगों का दांत की संख्या बत्तीस होती है। जो किशोर होते हैं, जो टीनेजर होते हैं, उसके दांतों की संख्या अट्ठाईस होती है और जो बच्चे होते हैं उसके दांतों की संख्या बीस होती है। अच्छा, बच्चों, बच्चों जो एडल्ट होता है उसके दांतों का फॉर्मूला क्या है? दो एक दो तीन। क्या है? दो एक दो तीन, ऊपर और नीचे दोनों, मतलब अपर जॉ और लोअर जॉ में दो एक दो तीन, जिसमें इंसाइजर है, कैनाइन है, प्रीमोलर है और मोलर, ये सब आपको पता होगा। इंसाइजर यानी कि कृंतक, कैनाइन यानी कि रदनक, प्रीमोलर यानी कि अग्रचवर्णक और मोलर यानी कि चवर्णक, ये सब आपको पता होगा। हम इसे डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ेंगे। एक वयस्क मनुष्य के पास कितने कैनाइन दांत होते हैं? तो चार होते हैं, यानी कि दो जोड़ी होता है। देख लीजिए, ऊपर एक जोड़ी और नीचे एक जोड़ी, तो चार दांत होते हैं, ठीक है। चलिए, दांत के एनामेल का मोटिंग किस कारण होता है? कुर्बरन, कर्बूरन किस कारण होता है? तो दांत के एनामेल का कर्बूरन या मोटिंग जो है, अगर आप अपने वाटर या फिर ज़्यादा अमाउंट में, ज़्यादा अमाउंट में आपके पानी में फ्लोराइड की मात्रा हो जाए तो आपके दांतों का जो एनामेल है उस, उसका जो है क्षरण शुरू हो जाता है, ठीक है, क्षरण शुरू हो जाता है। तो याद रखिएगा, दांतों का एनामेल जो कि कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है, तो वहाँ पर अगर फ्लोराइड की उपस्थिति वाला पानी ज़्यादा पियेंगे तो उसका क्या होगा, क्षरण शुरू हो जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। अब आगे देखिए, कहा जा रहा है कृंतक दांत किस लिए यूज होता है? तो कृंतक यानी कि जो आपका इंसाइजर्स होता है, इंसाइजर, तो इसे हम किस लिए यूज करते हैं? तो याद रखिएगा काटने और कुतरने के लिए, ठीक है, कृंतक दांत का यूज होता है। कैनाइन दांत चीरने फाड़ने के लिए यूज होता है, ठीक है, चीरने फाड़ने के लिए। जो ये चवर्णक और प्रीमोलर और मोलर होता है ये चबाने वगैरह के लिए यूज होता है, ठीक है। मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा, तो मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा छोटी आंत है। इसकी लंबाई लगभग छह से साढ़े सात फीट तक होती है, साढ़े सात मीटर तक होती है। अच्छा, ये छोटी आंत है लेकिन इसकी लंबाई ज़्यादा है, और जो बड़ी आंत है, बड़ी आंत इसीलिए क्योंकि उसका सरफेस एरिया है वो थोड़ा ज़्यादा होता है, मोटा होता है, तो वो बड़ी आंत उसकी लंबाई मात्र लगभग डेढ़ मीटर होती है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो हमने डाइजेस्टिव सिस्टम को देख लिया, अब हम देखेंगे एक्सक्रेटरी सिस्टम और रिप्रोडक्टिव सिस्टम को, ठीक है।
देखिए उत्सर्जन और जनन तंत्र में हम क्या देखेंगे। देखिए उत्सर्जन तंत्र क्या है, यानी कि एक्सक्रेटरी सिस्टम। अब मानव शरीर के अंदर या फिर हमारे शरीर के अंदर किसी भी सजीव के अंदर जिन पदार्थों की, जिन मटेरियल की, जिन एलिमेंट्स, सब्सटेंस, मिनरल्स की, ठीक है, जब जरूरत होती है जो शरीर के लिए लाभदायक होता है वो तो शरीर के अंदर ही अवशोषित हो जाता है, एनर्जी मिल जाता है उसे। लेकिन जो जो भी पदार्थ अवशिष्ट पदार्थ बन जाता है, जिसकी शरीर को कोई जरूरत नहीं होती है, हानिकारक पदार्थ हो जाते हैं, उन सबको शरीर के अंदर से बाहर निकालने को ही क्या कहा जाता है, उत्सर्जन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उत्सर्जन कहा जाता है। और इन पदार्थों को शरीर के अंदर से बाहर निकालने में जो भी ऑर्गेन्स, जो भी अंग सहायक होते हैं या मिलकर करते हैं, उसे कहा जाता है उत्सर्जन तंत्र। ठीक बात है। चलिए, कहा जा रहा है कि चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जो गुर्दों से संबंधित है, यानी कि किडनी से संबंधित है भाई साहब, तो ये होता है नेफ्रोलॉजी। क्या होता है? नेफ्रोलॉजी के अंतर्गत हम गुर्दों से, किडनी से रिलेटेड स्टडी करते हैं, ठीक है, नेफ्रोलॉजी के अंतर्गत। अब आगे देखिए, उत्सर्जन का अर्थ क्या होता है। उत्सर्जन का अर्थ अभी हमने देखा कि उत्सर्जन क्या होता है भाई साहब, तो उत्सर्जन होता है कि अतिरिक्त मात्रा में मौजूद पदार्थों का निष्कासन। क्या होता है? अतिरिक्त मात्रा में जो भी पदार्थ हमारे अंदर एक्स्ट्रा हैं उसको बाहर निकालना ही क्या कहलाता है? उत्सर्जन कहलाता है, एक्सक्रीशन कहलाता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए, कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सामान्यतः मूत्र में पाया जाता है? Which one of the following substances is normally found in urine. तो देखिए यूरिन में क्रिएटिनिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? यूरिन के अंदर क्रिएटिनिन पाया जाता है, क्रिएटिनिन याद रखिएगा। तो मूत्र में सामान्यतः एक यूरिन में सामान्यतः 95% जल, 2% अनावश्यक लवणों के आयन, 2.6% यूरिया और 0.3% क्रिएटिनिन पाया जाता है। याद रखिएगा, एक मूत्र में 95% जल पाया जाता है, 2% अनावश्यक लवणों के आयन पाए जाते हैं, ठीक है, और उसके बाद 2.6% यूरिया पाया जाता है, उसके बाद 0.3% आपका क्रिएटिनिन होता है। ठीक है, सूक्ष्म मात्रा में यूरिक एसिड, सूक्ष्म मात्रा में यूरिक एसिड एवं अन्य अनावश्यक और अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, और सूक्ष्म मात्रा में कुछ यूरिक एसिड, कुछ अनावश्यक और अपशिष्ट पदार्थ होते हैं। अगर यूरिक एसिड, क्रिएटिनिन लेवल बढ़ जाता है तो इससे पता चलता है कि मूत्र में अगर इन सब का लेवल बढ़ जाए, इन सब का कंसंट्रेशन बढ़ जाए, तो यहाँ पर ये एक बीमारी के निशान होते हैं। ठीक है, एल्ब्यूमिन रक्त प्लाज्मा में पाया जाने वाला प्रोटीन है। एल्ब्यूमिन रक्त जो है ये प्लाज्मा में पाया जाने वाला एक प्रकार का प्रोटीन है। और लाल रक्त कोशिकाएं जो आरबीसी होता है वो ऊतकों तक, ऑक्सीजन को ऊतकों तक पहुंचाती है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये तो जानते हैं। और व्हाइट ब्लड सेल क्या होता है? ये शरीर को संक्रमा संक्रमण से बचाता है, इसे शरीर का सिपाही भी कहा जाता है। आगे देखिए, मूत्र त्याग करने से पहले वह मानव शरीर के उत्सर्जन तंत्र के किस भाग में संग्रहित होता है? तो ये मूत्राशय में संग्रहित होता है। कहां पर? मूत्राशय के अंदर संग्रहित होता है। निम्न में से कौन सी गुर्दों की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है? देखिए किडनीज की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई जो होता है वो नेफ्रॉन्स होते हैं, ठीक है। इसके बारे में आपको पता होगा, किडनीज की किडनीज का जो संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होता है उसे नेफ्रॉन कहा जाता है। देखिए किडनी की संख्या शरीर के अंदर दो एक जोड़ी होता है, एक जोड़ी यानी कि दो किडनीज होते हैं, ठीक है, दो किडनीज होता है, दो किडनी। अच्छा, किडनी जो कहाँ होता है, अगर पूछा जाए कि बताइए किडनी किधर होता है, तो ये तो रीढ़ की हड्डी के, रीढ़ के हड्डी के दोनों तरफ किडनी पाया जाता है। किडनी के अगर भार की बात करें तो याद रख लीजिएगा 120 से 170 ग्राम तक किडनी का वजन होता है, ठीक है। और किडनी के ऊपर का जो कवर होता है, किडनी के ऊपर का कवर जो होता है उसे कहा जाता है पोरिटोनियम, पोरिटोनियम, पोरिटोनियम झिल्ली, पोरिटोनियम मेम्ब्रेन। याद रखिएगा किडनी का जो कवर होता है उसे पोरिटोनियम मेम्ब्रेन कहा जाता है, ठीक है। किडनी में हम दो पार्ट पढ़ेंगे, एक मेडुला और कॉर्टेक्स पढ़ेंगे, तो ये सब आगे देखेंगे, ठीक है। चलिए, नेफ्रॉन निम्न में से किसकी सूक्ष्म संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है? तो किडनी की है, ठीक है, किडनी की नेफ्रॉन्स जो है ये इसीलिए नेफ्रोलॉजी कहा जाता है किडनी के अध्ययन को, ठीक है। अब आगे देखिए, कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो क्या है गुर्दे की किडनी की संरचनात्मक कार्यात्मक इकाई है तो नेफ्रॉन है, जिसे वृक्काणु कहा जाता है। नेफ्रॉन किससे जुड़े होते हैं? तो नेफ्रॉन उत्सर्जी तंत्र से, जो कि किडनी में रहता है, तो इससे जुड़े हैं। कौन सा मूत्र प्रणाली का हिस्सा नहीं है? देखिए मूत्र प्रणाली का हिस्सा जो है ये आपका मूत्र मार्ग, मूत्रवाहिनी, मूत्राशय, ये सब मूत्र प्रणाली का हिस्सा है। और ये जो ब्रोंकाइज है, ये ब्रोंकाइज आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम जब हम पढ़ेंगे तो लंग्स के दोनों तरफ या फिर वहां पर आपका ब्रोंकाइज पाया जाता है, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर। चलिए अब देखिए, स्तनधारियों में, मेमल्स में उत्सर्जन का एक महत्वपूर्ण कार्य निम्न में कौन सा अवयव करता है? तो हम तो जानते हैं किडनीज है, मेमल्स में एक्सक्रेशन का जो मुख्य कार्य है वो किडनी करता है, ठीक है। चलिए, जब किडनी सही तरीके से काम करना बंद कर देती है तो अपशिष्ट उत्पादों और खून से अतिरिक्त द्रव को निकालने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा डायलिसिस पर। अगर वृक्क या किडनी सही से काम करना बंद कर दे, जो कि उसका काम है कि शरीर के अंदर से वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालना, अब किडनी काम ही नहीं करेगा तो अलग से शरीर के अंदर के अवशिष्ट पदार्थों को, ब्लड को बाहर निकालने, जो मेडिकल टर्म में कहा जाता है उसे डायलिसिस कहा जाता है, याद कीजिएगा। गुर्दे को यानी किडनी के सही ढंग से काम ना करने या इनके काम बंद कर देने की दशा में शरीर में रक्त के शोधन एवं इससे अवशिष्ट पदार्थों को निकालने के लिए डायलिसिस पर सॉरी डायलिसिस प्रक्रिया अपनाई जाती है। इसमें एक कृत्रिम मशीन की सहायता से रक्त को फिल्टर किया जाता है, ठीक है। कौन से मानव अंग के क्षतिग्रस्त हो जाने या ठीक से काम ना करने की स्थिति में रोगी को डायलिसिस की सलाह दी जाती है? तो ये किडनी है, ठीक है। बोमेन्स कैप्सूल कहाँ पाया जाता है? तो बोमेन्स कैप्सूल जो है मैमल्स के किडनीज में पाया जाता है। बोमेन्स कैप्सूल जो है वो मनुष्य के किडनी में पाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, गुर्दे की पथरी जो होता है ना, गुर्दे की पथरी ये कैल्शियम ऑक्सलेट, देखिए वहां पर आपने सुना होगा कि स्टोन हो गया, किडनी में स्टोन हो गया, किडनी स्टोन जो होता है वो कैल्शियम ऑक्सलेट का बना होता है, ठीक है। देखिए मूत्र में क्रिस्टल बनाने वाले पदार्थ जैसे कैल्शियम ऑक्सलेट, यूरिक एसिड आदि की मात्रा बढ़ने से गुर्दे की पथरी बनने की संभावना अधिक होती है। गुर्दे की पथरी मुख्यतः कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। और याद रखिएगा टमाटर के अंदर ऑक्जेलिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। अब देखिए केशिका गुच्छ और केशिका गुच्छ यानी कि ग्लोमेरुलस और बोमेन्स कैप्सूल शरीर के किस अंग के भाग हैं? तो ये ग्लोमेरुलस और बोमेन्स कैप्सूल जो है ये सब गुर्दा यानी कि किडनी के भाग हैं, ठीक है, याद रखिएगा ये सब किडनी गुर्दा के भाग। आगे देखिए मानव शरीर से नाइट्रोजनी अपशिष्ट को हटाने के लिए कौन सा अंग जिम्मेदार है? कौन सा अंग जिम्मेदार है भाई साहब? तो ये है आपका, ये है किडनी, ठीक है, किडनी। मानव शरीर में नाइट्रोजनिस, अब नाइट्रोजनस वेस्ट को हटाने का कार्य एक जोड़ी किडनी करता है। किडनी रक्त को छानने का कार्य करते हैं। रक्त में उपस्थित अतिरिक्त लवण, उपापचय क्रियाओं से उत्पन्न यूरिया आदि को गुर्दे रक्त से अलग करके मूत्र से, मूत्र में लाने का कार्य करते हैं, जिससे ये पदार्थ शरीर से बाहर किए जाते हैं। तो देखिए किडनी का एक फंक्शनैलिटी है, कैसे कार्य करता है, उसके लिए यहाँ पर फिगर वगैरह दिखाना होगा कि किस प्रकार से धमनिका वगैरह से ब्लड वहां पर आता है, उसमें ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलस होता है, ठीक है। वहां पर हम देखेंगे कि कैसे बोमेन संपुट के ऊपर, बोमेन संपुट या बोमेन्स कैप्सूल के ऊपर कैसे ग्लोमेरुलस होता है, फिर आगे वो वहां से ट्यूब्स के माध्यम से जाती है, संग्राहक नलिका में जाती है और उसके बाद फिर मूत्राशय से मूत्र बाहर हो जाती है, ठीक है। तो देखिए वह नली है, कौन सा वह नली है जो मूत्र को किडनी से मूत्राशय तक लेकर जाती है? देखिए कौन सा नली है, देखिए कौन सा नली है जो कि मूत्र, मूत्र को किडनी से, किडनी से मूत्राशय तक लेकर के जाती है। तो मूत्र को किडनी से मूत्राशय तक लेकर जाने का काम यूरेटर यानी कि मूत्रवाहिनी करती है, ठीक है, मूत्रवाहिनी करती है। मूत्रवाहिनी वृक्क गुर्दों से निकली नलियों का जोड़ा है, एक पेड़ है जो गुर्दों से में रक्त के शोधन के दौरान बनने वाले अपशिष्ट पदार्थों को मूत्र के रूप में मूत्राशय तक लेकर जाती है। निम्न में से कौन हृदय से गुर्दों तक रक्त पहुंचाती है? तो देखिए हृदय यानी कि हार्ट से किडनी तक रक्त को पहुंचाने का काम कौन करता है? तो वृक्क धमनी करता है, रीनल आर्टरी करता है। याद रखिएगा हार्ट से, हार्ट के चार चैम्बर होते हैं मानव में, ऊपर वाला आपका आर्टरी कहलाता है, नीचे वाला वेंट्रिकल कहलाता है, राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट नीचे, ठीक है। इस तरह से चार चैम्बर होता है, इसके बारे में हमने कल बात किया हुआ था।
तो वृक्क से, हृदय से ब्लड को किडनी के पास लेकर आने का काम कौन करता है? रीनल आर्टरी यानी कि वृक्क धमनियां करती हैं। रीनल आर्टरी एक जोड़ी धमनी है जो वृक्क में पेरेन्काइमा, जो वृक्क में किडनी में पेरेन्काइमा तक ऑक्सीजन युक्त रक्त पहुंचाती है। वृक्क धमनी पेट की महाधमनी से दो शाखाओं के रूप में निकलकर वृक्क की ओर जाती है। देखिए क्या कहा जा रहा है कि गर्भावस्था, कहा जा रहा है कि कौन सा विज्ञान है जो गर्भावस्था, प्रसव, प्रसवोत्तर अवधि पर संकेंद्रित अध्ययन का क्षेत्र है। तो देखिए ये क्या है भाई साहब, ये तो आपका प्रसूति विज्ञान है, गायनोकोलॉजिस्ट है। गायनोकोलॉजी के पास आप जाते होंगे जब किसी भी प्रकार का इस तरह का दिक्कत होता है, ठीक है, तो ये तो आप जानते हैं। चलिए क्या कहा जा रहा है कि मूत्र के पीले रंग के लिए निम्न में कौन सा रसायन जिम्मेदार होता है। तो मूत्र के पीले रंग के लिए कौन सा रसायन जिम्मेदार है? तो यूरोबिलिन। कौन सा रसायन जिम्मेदार है? मूत्र के पीले रंग के लिए कौन सा रसायन जिम्मेदार है? तो याद रखिएगा यूरोबिलिन। देखिए मूत्र के बारे में बात कर लेते हैं, यूरिन के बारे में बात कर लेते हैं। यूरिन का निर्माण कहाँ पर होता है? यूरिन का निर्माण कहाँ होता है? किडनी में होता है भाई साहब, किडनी में। अच्छा, इसकी जो मात्रा है, अगर, अगर यूरिन एक दिन के अंदर डेढ़ लीटर, ए, अ, लगभग डेढ़ लीटर इसका क्या होता है, मात्रा होता है, तो ये नॉर्मल है, ठीक है। उसके बाद देखिए यूरिन का जो पीएच है, याद रखिएगा यूरिन का पीएच 6 होता है, इसका मतलब क्या है, 7 से कम है तो ये एसिडिक है। कैसा? यूरिन का पीएच से 6 होता है। अच्छा, यूरिन में, मूत्र में क्या होता है? मूत्र में दुर्गंध आती है, जब मूत्र मूत्राशय वगैरह के तो दुर्गंध आता है ना, तो ये जो दुर्गंध होता है, जैसे ज-, ताज़ा मूत्र होता है, जैसे तुरंत अगर यूरिन किया गया है तो ताज़ा मूत्र में जो दुर्गंध होता है वो यूरिनोइड के कारण होता है। किसके कारण? यूरिनोइड के कारण। याद रखिएगा ताज़ा मूत्र में जो दुर्गंध होता है वो यूरिनोइड के कारण होता है। और जब मूत्र थोड़े देर के बाद उसमें आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा दुर्गंध होता है, मतलब ये यूरिनोइड जो है अमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है और इसी अमोनिया के कारण, याद रखिएगा जो टॉयलेट्स की दुर्गंध है, जो टॉयलेट्स में दुर्गंध आता है वो इसी अमोनिया के कारण होता है, जो यूरिनोइड से अमोनिया बनता है। अब यूरिनोइड से अमोनिया जो बनता है ये बैक्टीरियाज वगैरह बनाते हैं, ठीक है, याद रख लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं। मानव मूत्र का पीला रंग, अ, किसके कारण? तो यूरोक्रोम, अ, वर्णक के कारण होता है, यूरोक्रोम पिगमेंट के कारण होता है। याद रखिएगा यूरोक्रोम पिगमेंट के कारण होता है। और यहाँ पर मूत्र के पीले रंग के लिए कौन सा रसायन जिम्मेदार है? तो यूरोबिलिन। और कौन सा पिगमेंट? मानव मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम पिगमेंट के कारण होता है, ठीक है। गर्भनाल की कितनी धमनियां होती हैं? गर्भनाल की दो धमनियां होती हैं। गर्भनाल यानी कि the how many arteries are there in umbilical cord, गर्भनाल की दो धमनियां होती हैं। महिलाओं में रजोवृत्ति वह चरण होता है जब, महिलाओं में रजोवृत्ति वह चरण होता है जब मासिक चक्र रुक जाता है और प्रजनन क्षमता छिन्न हो जाती है। याद रखिएगा रजोवृत्ति वह चरण है जब मासिक चक्र रुक जाता है, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो रुक जाता है और उसकी रिप्रोडक्शन जो कैपेसिटी है वो खत्म हो जाती है, तो इसे रजोवृत्ति कहा जाता है।
महिलाओं में रजोवृत्ति चरण प्रारंभ होने का अर्थ है कि उनके मासिक चक्र का रुक जाना एवं प्रजनन क्षमता की समाप्ति या फिर कम हो जाना। ठीक बात है, चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए आगे कहा जा रहा है कि निम्न में क्या मादाओं का प्राथमिक यौन अंग है? Which of the following is the primary sex organ in females. तो देखिए फीमेल में जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है उसे हम कहते हैं अंडाशय। क्या कहते हैं? ओवरी कहते हैं। याद रखिएगा ओवरी को फीमेल्स का जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहा जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि मादा युग्मक को क्या कहा जाता है? मादा युग्मक को जो फीमेल गैमेट्स होता है उसे कहते हैं हम अंडाणु, यानी कि इसे कहा जाता है ओवम। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए तो यहाँ से हम लोग इस चैप्टर को खत्म किए। अब हम देखते हैं विटामिन एवं उनसे संबंधित रोग। विटामिन और उनसे संबंधित रोग, तो यहाँ पर हम डिटेल में इसे करेंगे प्रश्नों के माध्यम से। चलिए एक एक करके देखते हैं। देखिए कहा जा रहा है कि त्वचा शोथ, जिसे कहा जाता है डर्मेटाइटिस, डर्मेटाइटिस जो त्वचा शोथ है, जो डर्मेटाइटिस है, डर्मेटाइटिस है किसकी कमी के कारण होने वाली बीमारी का एक लक्षण है? तो जो डर्मेटाइटिस है वो विटामिन की कमी के कारण होने वाला एक रोग है। विटामिन की कमी के कारण होने वाला एक रोग है डर्मेटाइटिस। ये स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम है। त्वचा शोथ यानी कि डर्मेटाइटिस विटामिन की कमी के कारण होने वाली बीमारी का एक लक्षण है। विटामिन शब्द का सबसे पहला प्रयोग सी फंक ने किया था। विटामिन जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं और याद रखिएगा विटामिन का जो निर्माण है वो शरीर के अंदर नहीं बल्कि हम अलग से फूड्स के माध्यम से विटामिन को लेते हैं। विटामिन कितने होते हैं? विटामिन की सबसे पहले इसके बारे में बताया था सी फंक ने, ए डी ई के और विटामिन बी और विटामिन सी। ठीक है, तो ये विटामिन है, vitamin B C A D E K. तो देखिए यहाँ पर हम देखेंगे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का अलग अलग नाम देखेंगे। विटामिन ए के क्या नाम होते हैं, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है, डी का रासायनिक नाम क्या होता है, ई का रासायनिक नाम क्या होता है और के का रासायनिक नाम क्या होता है। ठीक है, ये सब कुछ देखेंगे। चलिए मार्च 2021 तक मान्य अनिवार्य विटामिन कितने हैं? तो याद रखिएगा सी तेरह। देखिए ये 2021 की बात है, तो मार्च 2021 तक जो मान्य अनिवार्य विटामिन है वो कितने हैं? तो तेरह हैं। वर्तमान में मनुष्य के शरीर में तेरह विभिन्न विटामिनों की उपस्थिति मान्य है, जिनमें चार वसा में घुलनशील है। याद रखिएगा जो ए डी ई के है, ए डी ई के है ये फैट सॉल्युबल है, वसा में घुलनशील, और जो बी सी है, याद रखिएगा जो बी सी है ये जल में घुलनशील है। तो याद रखिएगा वाटर सॉल्युबल विटामिन पूछा जाता है एग्जाम में, तो बताइएगा B C, water soluble B C और fat soluble A D E K. तो चार हो गया आपका क्या, fat soluble A D E K. उसके बाद यहां पर जो विटामिन बी होता है, ठीक है, ये जो विटामिन बी होता है इसके आठ होते हैं। याद रखिएगा विटामिन बी ये तो चार हो गया, आठ विटामिन बी के विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में आता है, जिसमें कि बी वन से लेकर बी ट्वेल्व तक चलते हैं। ठीक है, इसके अलग अलग रासायनिक नाम होते हैं, और एक विटामिन सी। ठीक है, तो ये तेरह विटामिन है। चलिए विटामिन ए को याद रखिएगा, विटामिन ए को हम रेटिनॉल के नाम से जानते हैं, विटामिन ए को रेटिनॉल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और विटामिन ए की बात हो रही है तो इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल हमने देखा। और विटामिन ए की कमी से क्या बीमारी होता है भाई साहब? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी, जीरोप्थैलेमिया, ये सब विटामिन ए की कमी से होता है। जीरोप्थैलेमिया, विटामिन ए। अगर आपको विटामिन ए का स्रोत पूछा जाए तो याद रखिएगा गाजर, हरी सब्जियां, हरी पत्ती वाली जो सब्जियां होती हैं, दूध, ये मछली का तेल, ये सब जो है विटामिन ए के अच्छे स्रोत माने जाते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद यहाँ पर लिखा गया है राइबोफ्लेविन, थायमीन, तो ये सब विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के जो अलग अलग हैं उसका रासायनिक नाम है। तो रेटिनॉल क्या हो गया? विटामिन ए का। कैल्सीफेरोल विटामिन डी का रासायनिक नाम है, ठीक है। कैल्सीफेरोल विटामिन डी का रासायनिक नाम है। निम्न में से किस विटामिन की कमी से रतौंधी हो जाती है? तो यह विटामिन ए की कमी से, जिसे रेटिनॉल कहा जाता है, इसकी कमी से, विटामिन ए की कमी से रतौंधी हो जाती है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी बीमारी होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरोल है और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स, ऑस्टियोमेलेशिया, ये सब बीमारी होती है, ठीक है। किस पोषक तत्व की कमी से रतौंधी का रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से होता है, ठीक है। विटामिन ए की कमी से, विटामिन ए को रेटिनॉल और विटामिन के को कहा जाता है नेफ्थोक्यूनोन, याद रखिएगा नेफ्थोक्यूनोन विटामिन के का रासायनिक नाम है। और विटामिन के की कमी से जो ब्लड, ब्लड में क्लॉट नहीं होने लगता, अगर विटामिन के की कमी हो जाए तो ब्लड में जो थक्का जमता है वो होना बंद हो जाता है, मतलब थोड़ा कम हो जाता है। अच्छा, प्रोटीन और विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है, ये तो हमने देखा। अच्छा, निम्न में से किस विटामिन की कमी से रतौंधी होता है? तो ये तो हमने देखा विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। विटामिन बी टू का, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राइबोफ्लेविन कहा जाता है। और विटामिन बी टू की कमी से किलोसिस नाम का बीमारी हो जाता है, याद रखिएगा। विटामिन ई को कहा जाता है टोकोफेरॉल, क्या? टोकोफेरॉल। और विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि करता है तो याद रखिएगा विटामिन ए प्रतिरक्षा इम्यून सिस्टम को तगड़ा करता है, ठीक है। इम्यून सिस्टम को तगड़ा करता है आपका विटामिन ए, विटामिन ए प्रतिरक्षा प्रदान करता है। चलिए आगे देख लेते हैं विटामिन ए का प्रमुख कार्य क्या है। तो दृष्टि रंगाओं यानी कि विजुअल पिगमेंट्स के संश्लेषण में भाग लेना होता है। इसके अतिरिक्त यह शरीर कोशिकाओं, विशेषतः एपिथेलियमी कोशिकाओं में प्रोटीन संश्लेषण, हड्डियों और शरीर की वृद्धि, जनन क्षमता, कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म आदि के लिए आवश्यक होता है। कमजोर एपिथेलियमी स्तरों पर जीवाणुओं आदि का संक्रमण हो जाता है। एपिथेलियम क्या होते हैं? जो आउटर लेयर होता है, इसीलिए इस विटामिन को संक्रमण रोधी विटामिन कहते हैं, विटामिन ए को, ठीक है। चलिए अब कहा जा रहा है कि जीरोफ्थैलेमिया किस विटामिन की कमी से? तो विटामिन ए की कमी से होता है, ठीक है, ये हमने पहले भी देखा था। इसके कारण मनुष्य की आंखों में नमी या अश्रु कोश जो होता है, टीयर डक्ट सूख जाते हैं। अगर जीरोफ्थैलेमिया किसी को है तो उसके आंखों का जो नमी है वो सूख जाता है, आंसू का जो टीयर डक्ट है वो सूख जाता है और विटामिन ए की कमी से कॉर्निया को क्षति पहुंच सकता है, व्यक्ति को रतौंधी रोग भी होता है। आंखों से संबंधित कई बीमारियां मुख्य रूप से विटामिन ए की कमी से होती हैं, ठीक है, विटामिन ए की कमी से होती हैं, ये हमने देख लिया। अब आगे देखिए कहा जा रहा है कि निम्न में से किस विटामिन को रेटिनॉल भी कहा जाता है। तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट है ये विटामिन ए, लगातार इससे सवाल बन रहा है। विटामिन ए की कमी से क्या होता है? विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है, स्कर्वी रोग। विटामिन के को नेफ्थोक्विनोन, विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल। कमी से जो बीमारी है हमने आपको बताया। विटामिन ए की कमी का परिणाम क्या है? तो विटामिन ए की कमी से आपको आ, आ, क्या बोलते हैं, जीरोप्थेलेमिया हो जाता है, ठीक है, जीरोप्थेलेमिया हो जाता है। रिकेट्स जो है ये विटामिन डी की कमी से, और पेलाग्रा, पेलाग्रा जो है ये होता है विटामिन बी थ्री की कमी से, और विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है नियासिन, ठीक है, विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है नियासिन, ठीक है। हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन, ठीक है, दोनों के दोनों जो है आयरन, आयरन के आयरन के निर्माण में निर्माण के लिए आवश्यक होता है। तो ये तो हम जानते हैं हीमोग्लोबिन और मायोग्लोबिन दोनों आयरन के निर्माण के लिए आवश्यक होता है। ए को, अच्छा, विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहा जाता है, ठीक है, साइनोकोबालामिन याद रखिएगा, विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहा जाता है, ये याद रख लीजिएगा विटामिन बी ट्वेल्व को। और इस, इस विटामिन बी ट्वेल्व की अगर कमी होती है तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होती है तो एक आपका बीमारी याद रखिएगा फोटोफोबिया, ठीक है, फोटोफोबिया, कौन सा? फोटोफोबिया बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, फोटोफोबिया। और एक बीमारी याद रख लीजिएगा कि एकदम सीवियर, सीवियर एनीमिया, यानी कि जो ब्लड आरबीसीज की कमी होती है ब्लड में वो बहुत कम हो जाए, सीवियर एनीमिया जो है ये विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होती है, फोटोफोबिया, साइनोकोबालामिन इसे कहा जाता है, ठीक है। चलिए, नियासिन जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप का एक विटामिन है, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? तो अभी हमने आपको बताया कि नियासिन जिसे विटामिन बी थ्री का ये रासायनिक नाम है, इसकी कमी से पेलाग्रा नाम का बीमारी होता है। रतौंधी vitamin A, rickets vitamin D, और ये मैरास्मस जो है ये आपको बताना है किससे, किस बीमारी, किस विटामिन की कमी से होता है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि विटामिन के की विशिष्ट भूमिका किसके संश्लेषण में है? तो याद रखिएगा प्रोथ्रोम्बिन, विटामिन के की महत्वपूर्ण भूमिका है प्रोथ्रोम्बिन के सिंथेसिस में, प्रोथ्रोम्बिन के निर्माण में, जो कि ब्लड क्लोटिंग में सहायक होता है। प्रोथ्रोम्बिन ब्लड क्लोटिंग, ब्लड के थक्का जमने में सहायक होता है। और विटामिन के अगर सही से नहीं हो, विटामिन के की कमी हो जाए तो प्रोथ्रोम्बिन नहीं बनेगा, और प्रोथ्रोम्बिन नहीं बनेगा तो ब्लड का थक्का जमना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। चलिए, निम्न में से कौन मानव के रक्त का थक्का बनाने के लिए अनिवार्य है? तो विटामिन के है, ठीक है, विटामिन के। निम्न में से किसकी कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता? विटामिन के। विटामिन ई को टोकोफेरॉल कहा जाता है, विटामिन ई की कमी से जनन क्षमता में कमी आ जाती है, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहा जाता है, इसकी कमी से फोटोफोबिया। उसके बाद हमने देखा विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से सीवियर एनीमिया। विटामिन के की कमी से हमारे शरीर में क्या होता है? तो हमारे शरीर में रक्त के थक्के जमने में देरी होता है। स्कर्वी विटामिन सी की कमी से, रतौंधी विटामिन ए की कमी से और प्रजनन में व्यवधान विटामिन ई की कमी से होता है, जिसे टोकोफेरॉल कहा जाता है। निम्न में से किस विटामिन की कमी से रक्त के थक्के बनने में देरी होती है? तो विटामिन के की कमी से, जिसे कि नेफ्थोक्विनोन कहा जाता है। ठीक है, नेफ्थोक्विनोन कहा जाता है। चलिए, पेलाग्रा और स्कर्वी क्रमशः कौन से विटामिन की कमी के कारण होता है? तो पेलाग्रा विटामिन बी थ्री की कमी से और स्कर्वी विटामिन सी की कमी से। विटामिन बी थ्री को कहा जाता है नियासिन, इसका रासायनिक नाम नियासिन है, और विटामिन सी की का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। तो अभी आप देखिए कि इसमें कौन सा सवाल, इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो कोई ऑप्शन सही हमें नहीं लग रहा है, इसीलिए स्टार मार्क किया गया है। चलिए, निम्न में से किस बीमारी को थ्री डी की बीमारी के नाम से भी जाना जाता है? इसमें डिमेंशिया, डायरिया और डर्मेसिस, डर्मेटाइटिस शामिल है। देखिए तीन डी, तीन डी, तीन डी यानी कि तीन डी होता है इस बीमारी को कहा जाता है, जिसमें डिमेंशिया, डायरिया और डर्मेटाइटिस शामिल है। तो ये होता है, ये पेलाग्रा बीमारी जो है ये मतलब विटामिन बी थ्री की कमी से, विटामिन बी थ्री की कमी से जो पेलाग्रा नियासिन है, तो इस कमी से जो पेलाग्रा होता है, तो ये जो है इस बीमारी को तीन डी बीमारी भी कहा जाता है। इस पेलाग्रा बीमारी में क्या हो जाएगा? डेमेंशिया हो जाएगा, डायरिया, डर्मेटाइटिस, ये सब आ जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। निम्न में से किसकी कमी के कारण पेलाग्रा रोग होता है? तो विटामिन बी थ्री जो कि नियासिन के नाम से जाना जाता है, इसकी कमी से पेलाग्रा होता है। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहा जाता है, इसकी कमी से किलोसिस होता है। विटामिन बी फाइव को याद रखिएगा पेंटोथेनिक एसिड कहा जाता है। क्या? पेंटोथेनिक एसिड कहा जाता है। और विटामिन बी फाइव की कमी से स्किन डिजीजेज और बालों का सफेद होना, बालों का सफेद होना और स्किन डिजीज जो है विटामिन बी फाइव की कमी से होता है, याद रखिएगा। और विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहा जाता है और इसकी कमी से किलोसिस नाम का बीमारी होता है। क्या आप लोगों को अच्छे से सब कुछ समझ आ रहा है, रिवीजन हो रहा है बढ़िया तरीके से? तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और शेयर कीजिए। अगर आप अच्छे से आपका रिस्पॉन्स सही रहा तो यकीन मानिए आपका साइंस बहुत जल्दी कवर हो जाएगा और उसके बाद जो स्टैटिक जीके चल रहा है वो भी कवर करवा दिया जाएगा। उधर बचेगा आपका ज्योग्राफी, तो जल्दी से ज्योग्राफी का भी मैराथन क्लास लेकर के हम आएंगे और उसको कंप्लीट कर देंगे, जिससे कि आपका मैक्सिमम पोर्शन कवर हो जाए, जो हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, उसके बाद साइंस के पोर्शन और जो स्टैटिक जीके वाला पोर्शन है, तो टोटल हमारा पूरा मैक्सिमम पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, चाहे आप किसी भी एग्जाम पे बैठने जा रहे हैं आने वाले समय में। ठीक है, चलिए, तो निम्न में से किस विटामिन का वैज्ञानिक नाम कोबालामिन है? तो ये तो हमने देखा है, बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम कोबालामिन है, विटामिन बी ट्वेल्व का। इसकी कमी से क्या हमने बताया? फोटोफोबिया, फोटोफोबिया यानी कि प्रकाश में जाने से डर जो लगता है, लाइट में जाने से डर लगता है। उसके बाद जो सीवियर एनीमिया है, और याद रखिएगा विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से नर्वस सिस्टम में भी गड़बड़ी देखने को मिलती है। ठीक है, vitamin E, vitamin C, vitamin B one को नहीं बताया, तो देखिए विटामिन बी वन को थायमीन कहा जाता है। क्या? विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन है और इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है, याद रखिएगा बेरी बेरी।
विटामिन बी ट्वेल्व आमतौर पर, विटामिन बी ट्वेल्व आमतौर पर प्लांट फूड्स में नहीं पाया जाता। याद रखिएगा विटामिन बी ट्वेल्व आमतौर पर प्लांट फूड्स में नहीं बल्कि milk products, fish products, poultry products, इन सब में विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है और प्लांट फूड्स में इन सब में नहीं पाया जाता, ठीक है, याद रखिएगा। निम्न में से किस विटामिन को साइनोकोबालामिन के नाम से जाना जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व को। बी थ्री को किस नाम से जाना जाता है? नियासिन के नाम से, जिसकी कमी से पेलाग्रा होता है। बी वन को जाना जाता है थायमिन के नाम से, बेरी बेरी बीमारी। और बी सिक्स को जाना जाता है पायरिडॉक्सिन, इसको मैंने नहीं बताया तो देख लीजिए, पायरिडॉक्सिन। बी सिक्स का रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन और इसकी कमी से, याद रखिएगा, इसकी कमी से भी स्किन डिजीजेज वगैरह और मसल्स में जो ऐठन है वो होता है। घातक रक्ताल्पता विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है। सीवियर एनीमिया, अभी हमने आपको बताया कि विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन की कमी से होता है। बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन, बी टू को राइबोफ्लेविन, बी वन को थायमिन कहा जाता है, ठीक है, इतना आपको पता हो गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। अंडे की जर्दी, देखिए अंडे का जो पीला भाग होता है उसे अंडे की जर्दी कहा जाता है और अंडे की जर्दी में कौन सा 90% से अधिक विटामिन होता है? तो याद रखिएगा अंडे की जर्दी में 90% से अधिक भाग आपका विटामिन बी ट्वेल्व होता है, बी ट्वेल्व होता है। साइनोकोबालामिन, फोटोफोबिया, घातक रक्त क्षीणता, एनीमिया होता है। Vitamin B C, vitamin C, vitamin A, vitamin K, इसके बारे में हमने बात कर लिया। निम्न में से किस विटामिन में नाइट्रोजन पाया जाता है? तो याद रखिएगा विटामिन बी में नाइट्रोजन पाया जाता है। विटामिन बी के समूह में विटामिन में नाइट्रोजन होती है। उदाहरण के लिए विटामिन बी सिक्स जिसे पायरिडॉक्सिन कहते हैं, इसका रासायनिक सूत्र है C eight H eleven N O, इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन उपस्थित है, ठीक है। सामान्य तौर पर उपयोग किए जाने वाले विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कितने विटामिन से बना होता है? तो याद रखिएगा इसमें आठ विटामिन है, इसमें आठ विटामिन है, B one, B two, B three तीन हो गया, B five, B six, B seven कितना हो गया, तीन तीन छः, बी नाइन और बी ट्वेल्व। तो इसमें आठ विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में आठ विटामिन है, B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B four नहीं है, याद रखिएगा, और बी एट नहीं है, तो बी फोर, बी एट नहीं है, बाद बाकी बी नाइन है, बी ट्वेल्व है, टेन नहीं है, इलेवन नहीं है, ठीक है, तो याद रख लीजिएगा। चलिए, तो विटामिन बी वन को थायमिन, बी टू को राइबोफ्लेविन, बी थ्री को नियासिन, बी फाइव को पेंटोथेनिक एसिड, बी सिक्स को पायरोडॉक्सिन, बी, बी सेवन को बायोटिन, बी नाइन को फॉलिक एसिड और बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहते हैं। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में कितने विटामिन होते हैं? तो आठ विटामिन होते हैं। कितने? आठ विटामिन होते हैं। बेरी बेरी रोग किसकी कमी से होता है? तो बेरी बेरी रोग बी वन की कमी से होता है, जिसे हम कहते हैं थायमिन। बी टू को कहते हैं राइबोफ्लेविन। इतना आपको याद हो गया होगा, ठीक है। यहां से अब आपका प्रश्न नहीं छूटने वाला है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कहा जा रहा है कि मनुष्यों में निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण बेरी बेरी रोग होता है? तो berry berry vitamin B one की कमी से, जिसका रासायनिक नाम थायमीन है, ठीक है। बेरी बेरी किसकी कमी से होता है? तो बी वन की कमी से। बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन कहते हैं, बी थ्री को नियासिन कहते हैं, बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं। याद हो गया। किस विटामिन की कमी से, थायमिन की कमी से क्या होता है? तो थायमिन बी वन है और बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है, ठीक है। स्कर्वी विटामिन सी की कमी से, रिकेट्स डी की कमी से और पेलाग्रा होता है। विटामिन पेलाग्रा जो है नियासिन की कमी से होता है और ये विटामिन बी थ्री है। और पेलाग्रा को थ्री डी बीमारी कहा जाता है, डायमेंशिया, डायरिया और याद कीजिए। चलिए, मछली में मौजूद राइबोफ्लेविन, मछली में मौजूद राइबोफ्लेविन जिसे विटामिन बी टू कहा जाता है, ठीक है, विटामिन बी टू कहा जाता है, मछली में मौजूद राइबोफ्लेविन को किस रूप में जाना जाता है? तो विटामिन बी टू है भाई साहब। चलिए अब आगे देखिए, निम्न में से कौन सा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स समूह से संबंधित नहीं है? Riboflavin B two, thiamine B one, ये दोनों तो है भाई साहब। आगे देख लीजिए, एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी है, फॉलिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड जो है ये विटामिन सी है और folic acid vitamin B nine है, ये बात तो आपको पता होगा। तो एस्कॉर्बिक एसिड यानी कि विटामिन सी ये संबंधित नहीं है। चलिए, स्कर्वी एक बीमारी है जो गंभीर और स्थायी कमी के कारण होता है, ये याद रखिएगा। विटामिन सी की गंभीर कमी देखिए के कारण आपको स्कर्वी बीमारी होती है, जिसमें मसूड़ों में खून आना, चक्कर आना, माथा दर्द, सर दर्द, ये सब होता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, मसूड़ों से खून आना किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन सी की स्कर्वी रोग। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से? विटामिन सी, जिसका रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी की कमी के कारण कौन सा बीमारी? स्कर्वी। पेलाग्रा किसके कारण? विटामिन बी थ्री की कमी के कारण। एनीमिया विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण और रतौंधी विटामिन ए की कमी के कारण, ठीक है। एस्कॉर्बिक एसिड को कहा जाता है विटामिन सी। चलिए आगे देख लेते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड का लोकप्रिय नाम क्या है? Vitamin B, B C, vitamin C, vitamin B twelve, cyanocobalamin, K pheno, naphthoquinone, vitamin A, retinol. Scurvy मुख्य रूप से विटामिन सी की कमी से होता है। चलिए, मुख्य रूप से खट्टे फलों, रसीले नींबू, संतरा, इस सब में पाया जाता है विटामिन सी, ठीक है, विटामिन सी। चलिए अब आगे देख लेते हैं, ऐसा कौन सा विटामिन है जिसके अत्यधिक मात्रा के सेवन से वे शरीर में संग्रहित हो जाते हैं और घातक प्रभाव डालते हैं? तो याद रखिएगा विटामिन ए और डी, इसके अत्यधिक संग्रहण से ये विटामिन संग्रहित हो जाते हैं और घातक प्रभाव देते हैं। देखिए विटामिन ए, डी और के, ए डी ई के फैट सोल्यूबल विटामिन विटामिन है जो शरीर में संग्रहित होते जाते हैं। यदि विटामिन ए अधिक मात्रा में जन्म जमा हो जाए तो जन्म लेने वाला बच्चा विकारग्रस्त होता है और विटामिन डी अधिक हो जाए तो धमनियों में जमकर उसका लचीलापन खत्म कर देता है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे देखिए, कहा जा रहा है कि इसको मिलाने के लिए कहा जा रहा है उनके वैज्ञानिक नाम के साथ। तो सबसे पहले विटामिन ए को रेटिनॉल कहा गया, विटामिन ई को टोकोफेरॉल कहा गया, विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहा गया और विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल। तो आप इसे मिला लीजिएगा, ठीक है। चलिए, निम्न में कौन सा जल में घुलने वाला, तो वाटर सॉल्युबल जो है ये आपका बीसी है, हमने आपको बताया था BC water soluble, A D E K ये आपका क्या है, फैट सॉल्युबल। तो बीसी में ये सी है तो ये हो जाएगा सी आंसर। चलिए, निम्न में कौन सी जल में घुलनशील विटामिन है? जल में घुलनशील सी है, ए डी ई के ये फैट सोल्यूबल है, वसा में घुलनशील है। देखिए मानव शरीर के आंतों के बैक्टीरिया निम्न में से किसका संश्लेषण करते हैं? तो ये हमने क्या देखा था कि मानव शरीर के आंत में जो इंटेस्टाइन में बैक्टीरिया है वो विटामिन के का निर्माण करते हैं और विटामिन के का निर्माण होगा तो प्रोथ्रोम्बिन बनेगा, प्रोथ्रोम्बिन बनेगा तो ब्लड का क्लॉटिंग होगा। याद रखिएगा मानव शरीर के आंतों में बैक्टीरिया द्वारा विटामिन के तथा विटामिन बी ट्वेल्व का संश्लेषण होता है। किसका? विटामिन बी ट्वेल्व का संश्लेषण होता है। चलिए अब हम देख लेते हैं आगे। कहा जा रहा है नीचे दिए गए पोषक तत्वों में से दूध में क्या बहुत अल्प मात्रा में होता है? तो देखिए दूध में बहुत अल्प मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। कैल्शियम, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट ये सब तो पाया जाता है, ठीक है, लेकिन विटामिन सी बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। निम्न में से किसमें विटामिन सी की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो याद रखिएगा सबसे अधिक विटामिन सी की मात्रा नींबू में होती है, ठीक है, नींबू में होती है, ठीक है। चलिए निम्न में से कौन सा विटामिन डी कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? निम्न में कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? तो याद रखिएगा विटामिन डी जो है ये कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में सहायक होता है, इसीलिए कहा जाता है विटामिन डी लोगे तो हड्डियां मजबूत होगी, क्योंकि अगर विटामिन डी सही होगा तो कैल्शियम का वो अवशोषण करेगा सही तरीके से और हड्डियां कैल्शियम से मजबूत होती है। तो विटामिन डी कैल्शियम तथा फॉस्फेट के अवशोषण और अस्थि के निर्माण में सहायक होता है। इसकी कमी से बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में ऑस्टियोमेलेशिया नामक रोग हो जाता है, ठीक है। कॉड लीवर तेल किसका स्रोत है? तो याद रखिएगा कॉड लीवर तेल जो है ये विटामिन ए का स्रोत है। कॉड लीवर तेल जो है ये विटामिन ए का स्रोत है, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा विटामिन ए के स्रोत हैं गाजर, हरी सब्जियां, दूध, ये सब विटामिन ए के स्रोत हैं, ठीक है। चलिए कहा जा रहा है मछली से प्राप्त होने वाला कॉड लीवर तेल किस विटामिन से समृद्ध होता है? तो ये विटामिन ए से समृद्ध होता है, ठीक है, विटामिन ए से। चलिए आगे देख लेते हैं। मुख्यतः पश्चिमी देशों में जो बच्चे सूर्य की धूप कम प्राप्त कर पाते हैं वो किससे ग्रसित होते हैं? तो वे रिकेट्स से ग्रसित होते हैं। किससे? रिकेट्स से, क्योंकि विटामिन डी से रिकेट्स होता है बच्चों में और बड़ों में ऑस्टियोमेलेशिया। रिकेट्स और रतौंधी क्रमशः रिकेट्स होता है विटामिन डी से और रतौंधी होता है विटामिन ए से, ठीक है, तो सी हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, निम्न में से किसे कैल्सीफेरॉल के नाम से जाना जाता है? तो कैल्सीफेरॉल के नाम से जाना जाता है विटामिन डी को। सी को जाना जाता है एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से, फॉलिक एसिड के नाम से बी नाइन को जाना जाता है। इतना अगर आपको पता है तो चलिए आगे। कहा जा रहा है कि किसकी कमी से रिकेट्स होता है? तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है, बी की कमी से, विटामिन बी में तो बी कॉम्प्लेक्स है, बी वन से लेकर बी ट्वेल्व, आठ विटामिन है इसमें, विटामिन ए को रेटिनॉल, इसकी कमी से रतौंधी, जीरोप्थेलेमिया, विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड, कमी से स्कर्वी बीमारी होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन डी की कमी से होने वाला एक दुर्लभ रोग है जिसके कारण हड्डियां नरम हो जाती है और मुड़ जाती है? तो ये आपका रिकेट्स बीमारी है जो कि बच्चों में होता है। शरीर का कौन सा भाग रिकेट्स व्याधि से संबंधित है? तो ये आपका हड्डियां, ठीक है, रिकेट्स तो हड्डियों से। चलिए, विकृत हड्डियां किस रोग से संबंधित है? तो ये आपका रिकेट्स से है। स्कर्वी में मसूड़ों से खून आना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, हैजा एक बैक्टीरियल डिजीज है जो कि विब्रियो कॉलेरी से होता है, ये सब, और एनीमिया आरबीसी की कमी से होता है, खून की कमी से। देखिए निम्न में से किस पोषक तत्व की कमी से रिकेट्स नामक बीमारी होती है? तो विटामिन डी की कमी से, ठीक है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है, विटामिन ए रेटिनॉल कहलाता है, ठीक है। चलिए, कैल्शियम की कमी मुख्य रूप से किस विटामिन की कमी से पैदा होती है? तो विटामिन डी की कमी से, क्योंकि विटामिन डी का काम होता है कैल्शियम का एब्जॉर्ब करना, अवशोषित करना, और विटामिन डी की कमी होगी तो कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन कम होगा और कैल्शियम की कमी देखने को मिलेगी, ठीक है, कैल्शियम की कमी देखने को मिलेगी। तो यहाँ से इतना हो गया। अब हम आगे देख लेते हैं, अब हम आगे देख लेते हैं। अब हमारा ये विटामिन कवर हुआ यहाँ से। अब हम देखेंगे अंतःस्रावी ग्रंथियों के बारे में। तो देखिए अंतःस्रावी ग्रंथियां क्या होती हैं, जो ग्लैंड्स होता है एंडोक्राइन ग्लैंड्स, इसके बारे में हम लोग अभी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ यहां पर थोड़ा सा इसका चर्चा करते हैं कि देखिए अंतःस्रावी ग्रंथियों में कहा जाता है कि कुछ ऐसे सेल्स, टिश्यूज या फिर ऑर्गेन्स जो कि मटेरियल्स का निर्माण करती है, पदार्थों का निर्माण करती है और उसके बाद उसको शरीर के अंदर सिक्रेट करती है, छोड़ती है, रिलीज करती है, जो कि शरीर के लिए आवश्यक पदार्थों का निर्माण करके शरीर के अंदर स्रावित करती है। तो इसे अंतःस्रावी ग्रंथियां कहते हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियां दो, देखिए ग्रंथियां जो होती हैं वो दो प्रकार की, एक अंतःस्रावी ग्रंथि और एक बहिःस्रावी ग्रंथि होता है, ठीक है। और अंतःस्रावी ग्रंथि जो होता है वो डक्ट ग्लैंड्स होते हैं, यानी कि नालिका युक्त ग्लैंड्स होते हैं, नालिका युक्त ग्रंथियां होती हैं, जिनमें से आपको याद रखना है क्या, नालिका युक्त ग्रंथि जो होता है, जैसे कि आपका लार ग्रंथि होता है, जैसे सेलेवरी ग्लैंड्स हैं, आपका स्वेट ग्लैंड्स हैं, ये सब आपका अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, ठीक है, जो कि जिसमें नलियां पाई जाती हैं, नालिका पाई जाती हैं। और कुछ ग्रंथियां होती हैं जो डक्टलेस ग्लैंड होते हैं, उसमें नालिकाएं नहीं पाए जाते, ट्यूब्स नहीं पाए जाते, डक्ट नहीं पाए जाते, और उस टाइप की जो ग्रंथियां हैं आपको उसका याद होगा कि थायराइड ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड है, तो ये सब जो ग्लैंड्स हैं ये डक्टलेस ग्लैंड है, इसे बहिस्रावी ग्रंथियां कहा जाता है। और कुछ ग्रंथियां होती हैं जिसमें ग्लैंड्स डक्टलेस ग्लैंड भी होता है और डक्ट ग्लैंड भी होते हैं, तो मिश्रित ग्रंथियां कहलाती हैं, जिसका उदाहरण है आपका अग्नाशय, ये भी एक ग्रंथि है जिसे मिश्रित ग्रंथि कहा जाता है। चलिए अब एक एक करके देखते हैं। अग्नाशय में एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, यह भी हमने कहा अंतःस्रावी और बहिस्रावी दोनों होती हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है और पहला कौन है? अंग, जो अग्नाशय है मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्लैंड है और पहला मानव शरीर का जो पहला सबसे बड़ा ग्लैंड है वो आपका लीवर है, याद रखिएगा। यह एक मिश्रित ग्रंथि है, मिक्स्ड ग्लैंड है, इसमें अंतःस्रावी या एंडोक्राइन ग्लैंड दोनों प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। पैंक्रियाज यानी कि अग्नाशय की कोशिकाएं जो कि इंसुलिन उत्पन्न करती है क्या कहलाती है? तो पैंक्रियाज की वो कोशिकाएं जो इंसुलिन का उत्पत्ति करता है उसे लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं यानी कि आइलेस्ट, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस कहा जाता है। इसकी खोज लैंगरहैंस नाम के साइंटिस्ट के द्वारा करी गई थी, ठीक है, इसकी खोज लैंगरहैंस नाम के साइंटिस्ट के द्वारा करी गई थी, इसीलिए इसे कहा जाता है लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं, ठीक है, लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहा जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं।
यहां पर कहा जा रहा है इंसुलिन एक हार्मोन है जिसका उत्पादन अग्नाशय में स्थित लैंगरहैंस की दीपिकाओं के बीटा सेल के द्वारा होता है। अब लैंगरहैंस की दीपिकाओं के तीन सेल होते हैं, बीटा सेल, गामा सेल और अल्फा सेल। यह रुधिर में शर्करा, यह रुधिर में ब्लड में ग्लूकोज का नियमन करता है, शुगर का नियमन करता है, रेगुलेशन करता है और इसकी कमी से व्यक्ति में मधुमेह नामक शुगर का बीमारी हो जाता है। एस्ट्रोजन हार्मोन का स्रावन अंडाशय से होता है, ये बात हम आगे देखेंगे। यहाँ पर लिखा गया है एस्ट्रोजन क्या है, तो ये सब का जो सिक्रेशन है वो अंडाशय से होता है, ठीक है। चलिए, कौन एक हार्मोन है जो अग्नाशय द्वारा निर्मित होता है और रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है? तो ये तो इंसुलिन हो जाएगा, ठीक है। इंसुलिन अभी हमने पढ़ा। चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है इंसुलिन, इंसुलिन जो है ये कहाँ सक्रिय होता है? तो अग्नाशय में। कहाँ पर? अग्नाशय की लैंगरहैंस दीपिकाओं के बीटा सेल के द्वारा अग्ना इंसुलिन की उत्पत्ति होती है और ये ब्लड में ब्लड शुगर को मेंटेन करता है और इसकी कमी से डायबिटीज हो जाता है, ठीक है। किन कोशिकाओं से इंसुलिन का रिसाव होता है? तो लैंगरहैंस की दीपिका के बीटा कोशिकाओं से, बीटा सेल से इसकी उत्पत्ति होती है। अग्नाशय की कौन सी कोशिकाएं इंसुलिन का निर्माण करती है? तो बीटा कोशिका, बीटा कोशिका याद रखिएगा, बीटा कोशिका, ठीक है। अब देखिए क्या कहा जा रहा है, मानव शरीर के किस अंग से इंसुलिन का स्राव होता है? तो अग्नाशय से इंसुलिन का स्राव होता है, ठीक है। निम्न में से कौन सी ग्रंथि इंसुलिन बनाती है? तो ये बनाती है अग्नाशय ग्रंथि, जो कि मिश्रित ग्रंथि कहलाती है, याद रखिएगा। मधुमेह होने का क्या कारण है? मधुमेह होने का कारण है, मधुमेह यानी कि डायबिटीज मानव को, ह्यूमंस को तब होता है जब इसके अंदर इंसुलिन का लेवल कम हो जाता है, ठीक है। इंसुलिन का लेवल कम हो जाता है और यही कारण है मधुमेह होने का, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अभी हमने देखा था। अब देखिए कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? तो पैंक्रियाज। कौन सा अंग? पैंक्रियाज, यानी कि अग्नाशय की बीटा कोशिकाएं उसकी इंसुलिन पैदा करता है। इंसुलिन के कारण निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी होती है? तो याद रखिएगा इंसुलिन के कारण डायबिटीज मेलिटस नाम की बीमारी होती है, ठीक है। अब देखिए निम्न में कौन सा निम्न में से कौन सा जल या स्वच्छता संबंधित रोग नहीं है? तो देखिए ये जो डायबिट-, डायबिटीज है ये जल या फिर स्वच्छता से संबंधित बीमारी नहीं है। इंसुलिन की कमी से डायबिटीज हो जाता है और इंसुलिन का स्राव अग्नाशय की बीटा कोशिकाएं करती है, अग्नाशय के लैंगरहैंस की दीपिकाओं के बीटा कोशिका, ठीक है। ट्रैकोमा जो है ये ट्रैकोमा हो गया, बुरुली अल्सर हो गया, ये क्या बोलते हैं सिस्टोमो, सिस्टोसोमियासिस है, ये सब जल या स्वच्छता से संबंधित है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए ये तो हमने देख लिया। अब आगे देखिए कहा जा रहा है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर और दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि पेंक्रियाज है, यानी कि अग्नाशय है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे मानव शरीर की जैव रसायन प्रयोगशाला भी कहा जाता है? तो लीवर को, लीवर को जैव रसायन प्रयोगशाला भी कहा जाता है। यकृत या जिगर, यकृत या जिगर या लीवर बोलिए, रासायनिक कारखाना व मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। इसे मानव शरीर का जैव रसायन प्रयोगशाला भी कहा जाता है। इसके महत्वपूर्ण कार्य है, देखिए लीवर का काम है बाइल जूस का सेक्रेशन करना, कार्बोहाइड्रेट का रेगुलेशन करना, फैट मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करना, एमिनो एसिड का रेगुलेशन करना, यूरिया का निर्माण लीवर में होता है, ठीक है। विषैले पदार्थ से विष निकालने का काम यहीं पर होता है लीवर में, ठीक है। रुधिर में प्रोटीन्स का निर्माण करवाता है यही। अच्छा, लीवर से हिपैरिन नाम का एक प्रोटीन का निर्माण होता है जो कि ब्लड, शरीर के अंदर ब्लड को, ब्लड में थक्का नहीं जमने देता है, ठीक है। जीवाणुओं का भक्षण करना इसका काम होता है। विटामिन ए का संश्लेषण याद रखिएगा, जो लीवर है वो विटामिन ए का निर्माण करता है। अल्प समय के लिए vitamin A, B twelve, D, E, K का संचय भी करता है। तो इतने काम हैं आपके लीवर के, अकेले लीवर के। तो कहा जाता है ना कि लीवर अकेला, लीवर अगर खराब है किसी का तो अकेला उससे बहुत ज़्यादा बीमारियां होती हैं, क्योंकि अकेले लीवर आप देख रहे हैं कितना काम करता है। इसीलिए अपना लीवर को बचाना है तो उसके लिए आपको पता होगा क्या करना है। कौन सी ग्रंथि पित्त, कौन सी ग्रंथि पित्त एक पाचक तरल पदार्थ स्रावित करती है? पित्त यानी कि बाइल जूस को स्रावित करती है, लीवर करती है, ठीक है, लीवर। अब आगे देखिए, मानव शरीर के किस अंग को रासायनिक कारखाना कहा जाता है? तो लीवर को कहा जाता है। इसके काम अभी हमने आपको गिनाए। चलिए, मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि अग्नाशय है। मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि अग्नाशय है, जिसे कि मिश्रित ग्रंथि कहा जाता है, जिसे कि मिश्रित ग्रंथि कहा। और याद रखिएगा, अग्नाशय से अग्नाशयी रस निकलता है, उसमें बहुत सारे पाचक एंजाइम पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत सारे पाचक एंजाइम पाए जाते हैं, जिसमें से आपका लाइपेज जो कि लिपिड का संश्लेषण करता है। उसके बाद याद रखिएगा, अग्नाशय की लैंगरहैंस दीपिकाओं में बीटा सेल, अल्फा सेल और डेल्टा सेल होता है। Beta cell, alpha cell, delta cell होता है और एक एफ सेल होता है, ठीक है, याद रखिएगा। इंसुलिन की लैंगरहैंस की दीपिकाएं, बीटा सेल जो है ये इंसुलिन का निर्माण करती है, अल्फा सेल जो है ये ग्लूकागोन का निर्माण करती है, अल्फा सेल ग्लूकागोन का निर्माण करता है, डेल्टा सेल जो है ये सोमेटोस्टैटिन, याद रख लीजिएगा, डेल्टा सेल जो है ये सोमेटोस्टैटिन का निर्माण करता है और ये जो एफ सेल है ये अग्नाशय पेंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड का निर्माण करता है, ठीक है। तो बीटा सेल इंसुलिन का निर्माण, अल्फा सेल ग्लूकागोन का निर्माण, डेल्टा सेल सोमेटोस्टैटिन का निर्माण और एफ सेल जो है ये पेंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड का निर्माण करते हैं, ठीक है। स्तनपान के दौरान किस हार्मोन के कारण स्तन से दूध निकलता है? Which hormone leads to expulsion of milk from the breast during sucking? तो ये होता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन के कारण। किसके कारण? ऑक्सीटोसिन हार्मोन के कारण। याद रखिएगा इस बात को कि ऑक्सीटोसिन हार्मोन के कारण ही स्तन से दूध निकलता है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन के कारण ही स्तन से दूध निकलता है। देखिए, ऑक्सीटोसिन हार्मोन का काम है कि माँ और शिशु के बीच, माँ और शिशु के बीच जो एक स्नेह का, एक लव का जो बॉन्डिंग होता है वो अगर ज़्यादा है तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन का रेगुलेशन भी ज़्यादा होता है, सिक्रेशन भी ज़्यादा होता है और उससे दूध, दुग्ध का उत्पादन भी ज़्यादा होता है, ठीक है। तो अगर दुग्ध का उत्पादन कम हो रहा है तो इससे सीधा सा मतलब है कि माँ और बच्चों के बीच जो एक स्नेह का रिलेशन है वो उतना नहीं हो पा रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
कौन सा अंग विषहरण करता है और पाचन के लिए आवश्यक रसायनों को पैदा करता है? Which organ does detoxify और प्रोड्यूसेस केमिकल नीडेड for digestion. देखिए अभी हमने कहा कि एक अकेला लीवर, उसके अंदर उसे कहा जाता है रासायनिक कारखाना, केमिकल लेबोरेटरी कहा जाता है। और किस लिए कहा जाता है? क्योंकि एक अकेले लीवर के अंदर बहुत सारी प्रक्रियाएं होती हैं जो कि मानव शरीर को स्वस्थ रखने में सहायक होती है। ठीक बात है। तो जो लीवर है वो डिटॉक्सीफाई भी करने का काम करता है। क्या लीवर है जो कि डिटॉक्सीफाई करने का काम करता है, विषहरण करने का काम करता है, इसीलिए लीवर हमेशा सही रखना चाहिए। ठीक है, चलिए लीवर का काम क्या है ये हमने देख लिया। निम्न में किस ग्रंथि से पित्त यानी कि बाइल उत्पादित होता है? तो पित्त जो, जो बाइल रस है वो यकृत यानी कि लीवर उत्पादन करता है और इसके बाद ये बाइल जो है जाकर के ब्लाडर यानी कि पित्ताशय में जाकर के संग्रहित हो जाता है। निम्न में से किसका स्राव लीवर के द्वारा होता है? तो ये होता है बाइल का स्राव लीवर के द्वारा। ठीक है, चलिए अब कहा जा रहा है कि मेलाटोनिन, मेलाटोनिन जो है किसके प्रवेश को रोकने हेतु कोशिकाओं में प्रोटीन को इनकोड करता है? तो जो मेलाटोनिन है ये वायरस के प्रवेश को रोकने के लिए कोशिकाओं में प्रोटीन को इनकोड करता है। मेलाटोनिन एक हार्मोन है जो कि मुख्यतः पीनियल ग्लैंड से, याद रखिएगा पीनियल ग्लैंड से मेलाटोनिन नाम का हार्मोन स्रावित होता है और रिसर्च में यह पाया गया है कि मेलाटोनिन हार्मोन वायरस के प्रवेश को रोकने के लिए कोशिकाओं में प्रोटीन को इनकोड करता है। ठीक है, निम्नलिखित ग्रंथियों में से कौन सी ग्रंथि फेफड़ों के बीच विद्यमान रहती है? तो याद रखिएगा जो फेफड़ों के बीच, लंग्स के बीच जो ग्लैंड होता है उसे थाइमस ग्लैंड कहा जाता है। लंग्स के बीच जो ग्लैंड्स होता है उसे थाइमस ग्लैंड कहा जाता है। बिल्कुल सही बात। आगे चलिए, और थाइमस ग्लैंड से याद रखिएगा, थाइमस ग्लैंड से हार्मोन जो निकलता है, एक है थाइमोसिन, याद रखिएगा, एक है थाइमोसिन और एक थाइमो, थाइमो याद रखिएगा थाइमोपोइटिन। तो क्या हो गया, एक थाइमोसिन और एक थाइमोपोइटिन। थाइमस ग्रंथि जो कि लंग्स के बीच, फेफड़ों के बीच विद्यमान रहती है, प्रेजेंट रहता है, उससे थाइमोसिन और थाइमोपोइटिन नाम का हार्मोन निकलता है। इतना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अब देखिए थाइमस ग्लैंड जिस हार्मोन को पैदा करती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे थाइमोसिन, अभी हमने आपको बताया थाइमोसिन और थाइमोपोइटिन कहते हैं। ठीक है, चलिए उस ग्रंथि का नाम क्या है जो अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों के कार्य को नियंत्रित करती है? तो ये है पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसे कि मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है। देखिए ये खुद तो ये एक ग्लैंड है और ये ग्लैंड जो है, पिट्यूटरी ग्लैंड जो है, ये अन्य अंतःस्रावी एंडोक्राइन ग्लैंड के काम को नियंत्रित भी करता है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड मस्तिष्क के आधार भाग में स्थित एक छोटी सी ग्रंथि है जो अन्य एंडोक्राइन ग्लैंड्स को नियंत्रित करती है, इसलिए इसे मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन यानी कि ग्रोथ हार्मोन का रिसाव करता है? तो याद रखिएगा पिट्यूटरी ग्लैंड यानी कि पीयूष ग्रंथि, मास्टर ग्लैंड जो है ये वृद्धि हार्मोन का रिसाव करता है पीयूष ग्रंथि के द्वारा सोमेटोट्रोपिन, याद रखिएगा सोमेटोट्रोपिन जो कि एक ग्रोथ हार्मोन है, वृद्धि हार्मोन है, इसका स्राव करता है, सोमेटोट्रोपिन का स्राव करता है पिट्यूटरी ग्लैंड। और बाल्यावस्था में अगर किसी के अंदर से, बालक के अंदर से अगर सोमेटोट्रोपिन का स्राव या सिक्रेशन कम होता है तो उनके शरीर की वृद्धि जो है वो कम हो जाती है। चलो, निम्न में से कौन सा शरीर का अंग या फिर ग्रंथि शरीर के तापमान के कंट्रोल के लिए उत्तरदायी है? Which of the following parts of the body और glands maintains the body temperature. तो जो बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करता है हाइपोथैलेमस। कौन करता है? बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करता है हाइपोथैलेमस, याद रखिएगा, ठीक। और हाइपोथैलेमस का और क्या काम होता है तो याद रखिएगा, हाइपोथैलेमस आपके शरीर में जो भूख है, भूख लगती है, प्यास लगती है, आपको जो लव या फिर हेट, प्यार होना, घृणा होना, ये सब भी कंट्रोल हाइपोथैलेमस ही करता है। तो ये, ये मत कहिएगा कि किसी को ज़्यादा प्यार है, किसी को कम प्यार है या घृणा है, ये सब कुछ हाइपोथैलेमस कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। और जो इमोशनल एक्टिविटीज होता है, जो कुछ इमोशनल बातें होती हैं, उसको भी कंट्रोल करता है हाइपोथैलेमस। हार्मोन्स को कंट्रोल करता है हाइपोथैलेमस और बॉडी टेम्परेचर को भी कंट्रोल करता है हाइपोथैलेमस। तो इतना बात याद रखिएगा, ठीक है, हाइपोथैलेमस को लेकर के। चलिए आगे देख लेते हैं। निम्न में कौन सा अंग लाइपेज एंजाइम का उत्पादन करता है? देखिए लाइपेज का जो उत्पादन करना होता है, तो देखिए लाइपेज एंजाइम का जो उत्पादन है वो पेंक्रियाज के द्वारा होता है। अब यहां पर देखिए लाइपेज एंजाइम जो है, या आपने देखा होगा कि अग्नाशय से अग्नाशयी रस निकलता है और अग्नाशयी रस जो निकलता है उसमें भी लाइपेज होता है, और जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है यहां से भी इंटेस्टाइनियल लाइपेज का उत्पादन होता है। तो हम कह सकते हैं कि पेंक्रियाज और इंटेस्टाइनियल लाइपेज दोनों से होता है, पेंक्रियाज से और स्मॉल इंटेस्टाइन दोनों से लाइपेज का स्रावन होता है। नाम चेंज हो जाता है, पेंक्रियाज से पेंक्रियाटिक लाइपेज और स्मॉल इंटेस्टाइन से इंटेस्टाइनियल लाइपेज, ठीक है। तो यहां पर क्या ऑप्शन होगा पता नहीं, तो आप जो भी मारते हैं आपको सही ही आंसर मिलता, ठीक है। चलिए इसीलिए आंसर मार्क ये है। चलिए सिग्मोइड कोलन किसका भाग है? तो याद रखिएगा सिग्मोइड, सिग्मोइड कोलन जो है ये बड़ी आंत का भाग है, ठीक है। बड़ी आंत यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन के, तो ये जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है इसके तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं, इसके बारे में आपको पता होगा। तो ये लार्ज इंटेस्टाइन में ये है सीकम, सीकम के बाद आपका कोलन होता है और कोलन के बाद रेक्टम, और रेक्टम जो है एनस में खुलता है और यहाँ से स्टूल के माध्यम से शरीर के अंदर से जो मटेरियल है, वेस्ट मटेरियल, वो बाहर चली आती है। तो लार्ज इंटेस्टाइन के भाग है सिग्मोइड कोलन, ठीक है। चलिए अब देखिए निम्न ग्रंथियों में से में से एंजाइम टाइलिन का स्रोत क्या है? तो देखिए टाइलिन जो है वो लार ग्रंथियों के द्वारा उत्पन्न होता है, सेलेवरी ग्लैंड्स के द्वारा टाइलिन का उत्पादन होता है। सेलेवरी ग्लैंड्स यानी कि लार ग्रंथियों के द्वारा टाइलिन का उत्पादन होता है, जो कि भोजन के स्टार्च का पाचन करता है और इसे लारिया एमाइलेज भी कहा जाता है, सेलेवरी एमाइलेज भी कहा जाता है। ठीक है, अब देखिए कहा जा रहा है निम्न में से कौन सा हार्मोन मस्तिष्क के द्वारा स्रावित होता है जो सोने जागने के चक्र को विनियमित करता है? कौन सा हार्मोन? तो याद रखिएगा ये जो मेलाटोनिन है ये मस्तिष्क यानी कि ह्यूमन ब्रेन से इसका उत्पादन होता है। और मेलाटोनिन कहाँ से? तो मास्टर ग्लैंड पीयूष ग्लैंड से, पिट्यूटरी ग्लैंड से मेलाटोनिन का ये होता है, क्या बोलते हैं, स्रावन नहीं, पीनियल ग्लैंड से, याद रखिएगा पीनियल ग्लैंड से, मानव ब्रेन की पीनियल ग्लैंड से मेलाटोनिन का स्रावन होता है और वही करता है मानव के सोने जागने, मतलब कब सोएगा कब जगेगा, ये सब का नियमन, ये सब का रेगुलेशन जो है मेलाटोनिन हार्मोन ही करता है। मानव शरीर में थायराइड ग्रंथि के पीछे कितनी पैराथायराइड ग्रंथियां होती हैं? तो याद रखिएगा ह्यूमन बॉडी में थायराइड ग्लैंड के पीछे चार पैराथायराइड ग्लैंड्स होती हैं। ठीक है, चार पैराथायराइड ग्लैंड्स होती हैं। मानव शरीर में थायराइड ग्लैंड के पीछे चार छोटी-छोटी एंडोक्राइन ग्रंथियां होती हैं जिन्हें पैराथायराइड ग्लैंड कहते हैं। ये ग्रंथियां लगातार शरीर में कैल्शियम के स्तर का नियमन और निगरानी करते हैं। देखिए पैराथायराइड ग्लैंड से कौन से हार्मोन निकलते हैं भाई साहब? तो पैराथायराइड ग्लैंड से जो है आपका पैराथायराइड हार्मोन ग्लैंड से पैराथायराइड हार्मोन और कैल्सीटोनिन नाम का हार्मोन का स्रावन होता है, कैल्सीटोनिन। तो देखिए जो पैराथायराइड हार्मोन है ना, अगर ब्लड में, अगर ब्लड में कैल्शियम की कमी होने लगे, याद रखिए अगर ब्लड में कैल्शियम की कमी होने लगेगा तो पैराथायराइड ग्लैंड के द्वारा निकला हुआ पैराथायराइड हार्मोन कहेगा कि आपके ब्लड में कैल्शियम की कमी हो रही है और उसी समय क्या करेगा, पैराथायराइड हार्मोन का स्रावन होने लगेगा और वो कैल्शियम के कंट्रोल कर लेगा, ठीक है, कैल्शियम की कमी को। और अगर ब्लड में कैल्शियम का बढ़ोतरी हो जाए, एक नॉर्मल लेवल से ज्यादा अगर कैल्शियम होने लगे तो उस समय कैल्सीटोनिन नाम का हार्मोन वहां से स्रावन होता है, उसका सेक्रेशन होता है और ये पैराथायराइड ग्लैंड से होता है। तो ये सब याद रखिएगा। अब हम देखेंगे सूक्ष्म जैविकी और रोग विज्ञान को। चलिए तो अब सूक्ष्म जैविकी और रोग विज्ञान को ध्यान से सुनिए, बहुत ज्यादा इसमें प्रश्न दिया गया है, इससे ज्यादा एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इतना कर लीजिए, काम हो जाएगा। डॉट्स, डॉट्स के बारे में तो आपको पता होगा कि डॉट्स नामक इलाज किस बीमारी के लिए किया जाता है, तो ट्यूबरकुलोसिस बीमारी के लिए डॉट्स नामक बीमारी का इलाज, यानी कि टीबी आपने सुना होगा, टीबी के इलाज के लिए डॉट्स नामक इलाज किया जाता है। अच्छा, टीबी नामक बीमारी कौन से बैक्टीरिया के कारण होती है? तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नाम के बैक्टीरिया से टीबी बीमारी होती है। कौन सी टीबी बीमारी होती है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखिए, भारत सरकार के द्वारा शुरू किया गया निक्षय पोषण योजना का उद्देश्य भारत सरकार के द्वारा शुरू किया गया निक्षय पोषण योजना का उद्देश्य किस रोगियों को पोषण संबंधी सहायता प्रदान करना है? किस रोगियों को पोषण संबंधी सहायता प्रदान करना है? तो याद रखिएगा, निक्षय पोषण योजना केंद्र सरकार की टीबी के रोगियों को पोषण प्रदान करने का योजना था, ठीक है। टीबी के रोगियों को पोषण प्रदान करना। टीबी किस बैक्टीरियल डिजीज है? याद रखिएगा, बैक्टीरिया के द्वारा टीबी होता है, ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबर। किस रोग के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार मंत्रालय के द्वारा टेस्ट एंड ट्रीट नीति प्रारंभ करी गई है? तो एचआईवी बीमारी के लिए एचआईवी एड्स जो होता है उस रोग के लिए टेस्ट एंड ट्रीट नीति का प्रारंभ किया गया है परिवार और कल्याण स्वास्थ्य एवं परिवार मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा टेस्ट एंड ट्रीट नीति एचआईवी रोग के लिए प्रारंभ की गई है। इसके तहत यदि किसी व्यक्ति में जांच के दौरान एचआईवी पाया जाता है तो उसे तुरंत एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी यानी कि एआरटी की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है, ठीक है। अब देखिए क्या कहा जा रहा है, enzyme linked immunosorbent, enzyme linked immunosorbent assay एक ऐसी तकनीक है जिसका उपयोग किस बीमारी की पता लगाने के लिए किया जाता है? तो याद रखिएगा, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, जिसे कि एलिसा टेस्ट भी कहा जाता है, आपने सुना भी होगा एलिसा टेस्ट के बारे में। एलिसा टेस्ट की को की किस बीमारी का पता लगाने के लिए? तो एड्स की बीमारी का पता लगाने के लिए एलिसा टेस्ट करवाया जाता है। एड्स यानी कि एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है। चलिए, एचआईवी वायरस, एचआईवी वायरस जो है लिम्फोसाइट्स को नष्ट करता है, जिससे व्यक्ति की प्रतिरक्षा तंत्र कमजोर हो जाती है। लिम्फोसाइट्स क्या होता है? डब्ल्यूबीसी, ठीक है। तो ये जो लिम्फोसाइट्स को खत्म कर देता है आपका एचआईवी वायरस, और इससे प्रतिरक्षा तंत्र क्या हो जाता है? खत्म हो जाता है, ठीक है। चलिए, डब्ल्यूबीसी यानी कि श्वेत रक्त रुधिर कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स, जिसे कि लिम्फोसाइट्स भी कहा जाता है, और उसको क्या करता है? ये कम कर देता है, खत्म कर देता है, जिससे प्रतिरक्षा तंत्र कमजोर हो जाती है। और आपको पता है डब्ल्यूबीसी शरीर में संक्रमण को रोकती है, ठीक है। एड्स फैलाने के लिए कौन सा प्रेरक एजेंट जिम्मेदार है? एड्स के लिए वायरस जिम्मेदार है। कौन सा? ह्यूमन जो एचआईवी है वो वाला वायरस, ठीक है। आगे देखिए, एड्स एक विषाणुजन्य रोग है। एड्स अगर आपसे पूछा जाए तो कैसा रोग है? तो बैक्टीरियल नहीं, वायरल डिजीज है। इस रोग का कारक एचआईवी वायरस है, इसमें डब्ल्यूबीसी प्रभावित होता है, ये सब आपको पता है। और एड्स का जांच करने के लिए एलिसा टेस्ट करवाया जाता है। एड्स की जांच करने के लिए एलिसा टेस्ट करवाया जाता है। वैज्ञानिकों ने एड्स का कारण बनने वाले वायरस की खोज करी थी उन्नीस सौ तिरासी में। वैज्ञानिकों ने एड्स का मतलब एड्स के लिए जो वायरस कारक है उसकी खोज करी थी 1983 में, याद रखिएगा। चलिए, वैज्ञानिकों ने एड्स का कारण बनने वाली वायरस की खोज उन्नीस सौ तिरासी में की थी। एक अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक समिति ने द्वारा पहले वायरस को H T L V third कहा गया। H T L V third L A V नामित किया गया था। याद रखिएगा, एच I we से पहले इस वायरस को एच टी एल वी कहा गया था, बाद में इसका नाम एच I we रखा गया। तो अगर आपसे पूछा जाएगा एच I we का नाम पहले क्या था तो बताएंगे आप H T L V three, याद रखिएगा, या फिर एल ए वी, ठीक है। चलिए, उसके बाद देखिए कहा जा रहा है विल्स रोग, विल्स रोग जो होता है इसमें कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो विल्स रोग होता है किडनी प्रभावित होता है, और अगर किडनी प्रभावित होगा तो आपका एक्सक्रेटरी सिस्टम सही नहीं रहेगा, वेस्ट प्रोडक्ट बाहर नहीं निकलेगा और उससे आपके शरीर में क्या होगा, टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी, आपका शरीर बीमार हो जाएगा, ठीक है। तो किडनी अगर काम नहीं करता है तो लोगों को कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाता है, डायलिसिस दिया जाता है, ये आपको पता होगा। चलिए, निम्न में से कौन सा विल्सन रोग का लक्षण नहीं है? देखिए विल्सन रोग का लक्षण कौन सा नहीं है, तो यहां पर हम देखेंगे विल्सन रोग में, विल्सन रोग में पैरों या पेट में फ्लूइड बनना, पैरों या पेट में फ्लूइड बनना विल्सन रोग का लक्षण है, ठीक है। पैरों या पेट में फ्लूइड बनना विल्सन रोग का लक्षण है। रतौंधी विल्सन रोग का लक्षण नहीं है, ठीक है। रतौंधी विल्सन रोग का लक्षण नहीं है, लेकिन विल्सन रोग में बोलने, निगलने, शारीरिक समन्वय में भी समस्याएं आने लगती है, यानी कि बोलना, निगलना, कुछ अपने बॉडी में कंट्रोल करना, ये सब में भी समस्याएं आने लगती है। अनियंत्रित गतिविधियां और मांसपेशियों में अकड़न भी होने लगती है विल्सन रोग। देखिए विल्सन रोग एक जेनेटिक डिजीज है और जिसके द्वारा अतिरिक्त तांबा, मतलब जिसके द्वारा शरीर जो है अतिरिक्त तांबा या फिर कॉपर बाहर करने की क्षमता समाप्त हो जाती है। हमारे बॉडी के अंदर अगर कोई एडिशनल, अगर नॉर्मल लेवल से कोई भी चीज ज़्यादा या कम हो जाए तो वो हमारे लिए सही नहीं है। तो जो एडिशनल कॉपर हमारे शरीर के अंदर है वो अगर बाहर करने की क्षमता शरीर की खत्म हो जाए तो इसके कारण क्या होता है, पेट तथा पैरों में फूलना शुरू हो जाता है, उल्टी होने लगता है, ठीक है, भूख ये सब कम लगने लगता है और रतौंधी इस रोग से संबंधित नहीं है विल्सन रोग से, ठीक है। अब देखिए फ्लैजिला किन जीवों में गति हेतु अंशिकाओं के रूप में आ, क्या बोलते हैं, गति गति करने हेतु अंशिकाओं के रूप में रूप में कार्य करने वाली बालों के सदृश संरचनाएं हैं। Flagella, flagella are the hair like structure which act as organelles of locomotion in which of the following organism. तो देखिए ये आपको पता होगा कि बैक्टीरिया जितने हैं वो उसके अंदर, उसके अंदर फ्लैजिला नाम के अंगक पाया जाता है जिससे कि वो लोकोमोटिव एक, एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, फ्लैजिला, ठीक है। तो बैक्टीरिया में बाल जैसी संरचनाएं होती हैं जो कि लोकोमोशन में उनके चलने बोलने में सहायक होती हैं, ठीक है। किस प्रकार का रोगजनक, किस प्रकार का रोगजनक जलजनित रोग टाइफाइड बुखार का कारण बनता है? देखिए टाइफाइड का कारण क्या है? टाइफाइड एक बैक्टीरियल डिजीज है। कैसा? टाइफाइड एक बैक्टीरियल डिजीज है और जिस बैक्टीरिया के कारण टाइफाइड नाम की बीमारी होती है उसे साल्मोनेला टाइफी कहा जाता है। क्या? साल्मोनेला टाइफी कहा जाता है, याद रखिएगा। टाइफाइड और टीबी किस प्रकार के रोग हैं? तो टाइफाइड और टीबी एक जीवाणविक रोग हैं, बैक्टीरियल डिजीज है। टाइफाइड के किसके कारण? साल्मोनेला टाइफी के कारण, और टीबी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के कारण, ठीक है। इतना अगर आपको समझ में आता है तो चलिए आगे।
निम्न में से किसकी पहचान विडाल टेस्ट से की जाती है? तो विडाल टेस्ट के लिए टाइफाइड के लिए किया जाता है। आप लोग तो इस टेस्ट से बहुत बार गुजरे होंगे। तो टाइफाइड फीवर के लिए विडाल टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, ठीक है, टाइफाइड टेस्ट के लिए विडाल टेस्ट। अब देखिए इस परीक्षण का नाम, विडाल टेस्ट का नाम किस लिए पड़ा? तो याद रखिएगा इस टेस्ट का इजाद या इस टेस्ट का आविष्कार किसने करा था? जॉर्ज फर्नार्ड, जॉर्ज फर्नार्ड विडाल ने इस टेस्ट का आविष्कार किया था और इसी के नाम पर, इसी के नाम पर टाइफाइड नाम का, टाइफाइड के टेस्ट पड़ा विडाल। अठारह सौ छियानवे में जॉर्ज फर्नार्ड विडाल ने इस परीक्षण पद्धति को खोजा था। हमारे भोजन में, हमारे भोजन में आयोडीन युक्त नमक होना क्यों महत्वपूर्ण है? हमारे भोजन में आयोडीन युक्त भोजन, आयोडीन युक्त नमक होना क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि आयोडीन से क्या होता है कि हमारा जो थायराइड ग्लैंड है इसका सही से काम ये कर पाता है। थायराइड ग्लैंड सही से काम कर पाता है, जिससे थायरोक्सिन हार्मोन निकल पाएगा सही से, और उससे बहुत सारी घटनाएं होती हैं हमारे शरीर में। तो आयोडीन रासायनिक रूप से हैलोजन समूह, जिसमें कि क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, फ्लोरीन है, तो ये हैलोजन समूह का तत्व है आयोडीन, और जिनकी मानव शरीर को अत्यल्प मात्रा में आवश्यकता होती है। मानव शरीर को आयोडीन की मात्रा बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, लेकिन आयोडीन से के कारण थायराइड ग्लैंड सही से काम करता है। और अगर थायराइड ग्लैंड की थायराइड ग्लैंड अगर उसमें असामान्य वृद्धि हो जाए आयोडीन की कमी से, थायराइड ग्लैंड एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाता है उसमें, जिसे घेंगा रोग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? घेंगा रोग, गोइटर। घेंगा रोग किसकी कमी के कारण उत्पन्न होता है? तो आयोडीन की कमी से थायराइड ग्लैंड में असामान्य वृद्धि हो जाता है, जिससे कारण घेंगा कहा जाता है, गोइटर। आहार में, आहार में किस विटामिन की कमी के कारण घेंगा रोग होता है? तो आयोडीन की कमी के कारण। किसके कारण? आयोडीन की कमी के कारण। एक थायराइड हार्मोन के रूप में किस दवा का प्रयोग किया जाता है? एक थायराइड हार्मोन के रूप में याद रखिएगा लेवोथायरोक्सिन, एक थायराइड हार्मोन के रूप में लेवोथायरोक्सिन दवा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, थायराइड लेवोथायरोक्सिन। चलिए अगला देखते हैं सवाल। शरीर में किस हार्मोन की कमी के कारण घेंगा होता है? तो ये होता है थायरोक्सिन की कमी के कारण। किसके? थायराइड ग्लैंड के द्वारा निकला हुआ हार्मोन थायरोक्सिन की कमी शरीर में घेंगा रोग होता है और ये घेंगा रोग आयोडीन की कमी के कारण होता है, ठीक है। चलिए निम्न में कौन ओंकोजीन द्वारा प्रेरित होता है? देखिए which of the following is induced by oncogene, तो ये होता है ओंकोजीन के द्वारा प्रेरित होता है कैंसर रोग। कैंसर उत्पन्न करने वाले जो जीन होते हैं वो क्या कहलाते हैं? ओंकोजीन कहलाते हैं। और आपको पता होगा कि कैंसर की रोग को ट्रीटमेंट करने के लिए जो डॉक्टर होते हैं या जो पढ़ाई होती है उसे ऑन्कोलॉजी कहा जाता है। क्या? ऑन्कोलॉजी। तो जो ऑन्कोजीन होते हैं वो कहलाता है कैंसर उत्पन्न करने वाले जीन, और ये सभी मनुष्य में प्रोटो ऑन्कोजीन के रूप में होते हैं। कैंसर कारक में ऑन्कोजीन में कैंसर कारकों से ऑन्कोजीन में परिवर्तित होते हैं तथा फिर कैंसर उत्पन्न करते हैं। निम्न में कौन सी बीमारी असंक्रामक प्रवृत्ति की है? यानी कि इन्फेक्ट, इन्फेक्शन नहीं होता है वो, वो वाला बीमारी। तो याद रखिएगा जो कैंसर है ये असंक्रामक, असंक्रामक है, याद रखिएगा। असंक्रामक यानी कि ये इन्फेक्शन के थ्रू नहीं फैलता, जबकि यहाँ पर चेचक यानी कि जो पॉक्स होता है, जो क्षय रोग है, टीबी, ये भी संक्रामक है। जो हैजा है, हैजा जिसे कि कॉलेरा कहा जाता है, और ये, ये कौन से बैक्टीरिया के कारण कॉलेरा होता है, तो विब्रियो कॉलेरी के कारण। किसके कारण? विब्रियो कॉलेरी के कारण। तो ये सब जो है संक्रामक बीमारी है, इन्फेक्शियस डिजीज है, लेकिन कैंसर रोग जो है ये इन्फेक्शियस नहीं है। ग्लूकोज का एक बहुशाखा युक्त पॉलीसेकेराइड है। ग्लूकोज का एक बहु, बहुशाखा युक्त पॉलीसेकेराइड है कौन? जो जानवरों और कवकों में ऊर्जा भंडारण के रूप में कार्य करता है। ठीक है, ग्लूकोज का एक बहुशाखा युक्त पॉलीसेकेराइड है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन जो है वो ग्लूकोज का एक बहुशाखा युक्त यानी कि मल्टी ब्रांच्ड पॉलीसेकेराइड है ग्लूकोज का, जो जानवर यानी कि एनिमल्स और फंगस में ऊर्जा भंडारण के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। फेफड़े जो लंग्स होते हैं वो आ, किसके प्राथमिक अंग है? तो लंग्स जो हैं वो श्वसन के लिए प्राथमिक अंग है। Lungs are the primary organs of respiration. ठीक है, याद रखिएगा रेस्पिरेशन के, श्वसन के लिए। जो जीवाणु प्रकाश का उपयोग कर ऊर्जा उत्पन्न करते हैं उन्हें फोटोऑटोट्रॉप्स कहा जाता है। क्या? फोटोऑटोट्रॉप्स कहा जाता है। याद रखिएगा जो भी जीवाणु, जो भी बैक्टीरिया प्रकाश का, लाइट का उपयोग करके एनर्जी उत्पन्न करते हैं उसे फोटो ऑटोट्रॉप्स कहा जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। देखिए निम्न में से कौन सी संचारक बीमारी है, कम्युनिकेबल बीमारी है? तो याद रखिएगा जो आपका डायबिटीज है, अस्थमा है, स्कर्वी है, ये सब कम्युनिकेबल नहीं है, नॉन कम्युनिकेबल है। लेकिन जो खजरा खसरा है, जो मीजल्स है, ये एक कम्युनिकेबल बीमारी है। ठीक है, छुआछूत वाला। निम्न में कौन से जीवाणु से पौधों में किरीट पीटिका रोग हो जाता है? पौधों में किरीट पीटिका रोग, which of the following bacterium causes crown gall disease in plants? कौन से बीमार, कौन से इसके कारण होता है भाई साहब? तो देखिए ये होता है आपका एग्रोबैक्टीरियम, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेंसियस के कारण। निम्न में कौन से जीवाणु से, किस जीवाणु से पौधों में किरीट पिटिका यानी कि क्राउन गोल्ड डिजीज जो पौधों में होता है वो किस जीवाणु के कारण होता है? तो याद रखिएगा एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमी, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूबिफेंसियस के कारण, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेंसियस के कारण। ठीक है, अब देखिए आगे देखते हैं। कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा परजीवी मस्तिष्क पुटी का कारण हो सकता है? देखिए कौन सा परजीवी मस्तिष्क प्रोटी यानी कि ब्रेन सिस्ट का कारण होता है? तो याद रखिएगा ये है आपका Naegleria, Naegleria fowleri. Naegleria fowleri जो है ये एक परजीवी है, ये एक पैरासाइट है जो कि ब्रेन सिस्ट का कारण बनती है। नाइग्लेरिया फोवलेरी जो है वो मस्तिष्क भक्षी अमीबा है, ब्रेन ईटिंग अमीबा कहलाता है, और यह परजीवी मस्तिष्क पुटी ब्रेन सिस्ट का कारण होता है। अल्जाइमर रोग के कारण मानव शरीर का मस्तिष्क यानी कि ब्रेन प्रभावित होता है। अल्जाइमर नामक रोग में मानव शरीर का प्रभावित होने वाला अंग मस्तिष्क है, जिसमें मनुष्य की स्मरण क्षमता छिन्न हो जाती है। सर्वप्रथम इस बीमारी को German neurologist doctor A Alois Alzheimer ने पहचाना था। अल्जाइमर ब्रेन से रिलेटेड बीमारी है। मनुष्य की इसमें स्मरण मेमोरी पावर छिन्न हो जाती है और इस बीमारी को सबसे पहले एक German neurologist doctor A Alois Alzheimer ने पहचाना था और इसीलिए इसे अल्जाइमर बीमारी का नाम दे दिया गया। पैरासोमनिया जो है नामक विकार का दूसरा नाम क्या है? तो याद रखिएगा स्लीप वॉकिंग। पैरासोमनिया बीमारी जो है उसे स्लीप वॉकिंग कहा जाता है। नींद में चलने को बीमारी को पैरासोमनिया कहा जाता है। क्या? पैरासोमनिया कहा जाता है। नींद में चलने वाली बीमारी को पैरासोमनिया कहा जाता है। यकृत प्रभावित होता है और पित्तरंजकों के जमाव के कारण त्वचा और आंखें पीली हो जाती है। निम्न में कौन सा पाचन विकार यहाँ वर्णित है? देखिए, एक ऐसा बीमारी जिसमें लीवर अफेक्टेड होता है, बाइल जो पिगमेंट होता है उसके जमाव से त्वचा और आंखें पीली हो जाती है। कौन सा बीमारी है भाई साहब? तो ये पीलिया है, जॉन्डिस है, इसके बारे में तो सब कोई जानता है, जॉन्डिस, पीलिया। चलिए, पीलिया रोग यकृत को प्रभावित करता है। इस रोग में यकृत में पित्तरंजकों की मात्रा बढ़ जाती है, ये सब हमने देख लिया। पीलिया नवजात शिशु को तब प्रभावित करता है, तो पीलिया नवजात शिशु को तब प्रभावित करता है जब उनके ब्लड में बिलीरुबिन की मात्रा बहुत अधिक हो जाती है। याद रखिएगा, पीलिया बीमारी नवजात शिशु को, न्यूबॉर्न चाइल्ड को तब प्रभावित करता है जब उसके शरीर में बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है। ठीक है, डीपीटी टीका निम्न में से किस प्रकार का होता है? डीपीटी टीका निम्न में से किस प्रकार का होता है? तो जो डीपीटी टीका है ये किस प्रकार का है भाई साहब? तो ये एक कंबाइंड वैक्सीन है जिसमें कि डिप्थीरिया, कुकुर खांसी जो पर्ट्यूसिस होता है, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टिटनस, इन तीनों के बचाव के लिए कंबाइनली आपको डीपीटी का टीका दिया जाता है। डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस, कुकुर खांसी और टिटनस के बचाव के लिए नवजात शिशु को डीपीटी वैक्सीन नामक एक संयुक्त टीका लगाया जाता है। ठीक है, संयुक्त टीका लगाया जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है, जीवाणु से होता है? तो देखिए यहाँ पर डिप्थीरिया जो है ये आपके जीवाणु के कारण होता है, बैक्टीरिया के कारण होता है, जबकि पोलियो, रुबेला, जीका वायरस जीवाणु के कारण नहीं होता है, बैक्टीरिया के कारण नहीं होता है। तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो जीवाणु के कारण होने वाला रोग डिप्थीरिया है, इसलिए कि कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरी, कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरी के कारण यह बीमारी होती है। कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरी के कारण यह बीमारी होती है, डिप्थीरिया जो कि बैक्टीरिया के कारण होता है। यह नाक एवं गले की म्यूकस झिल्ली को प्रभावित करता है, म्यूकस झिल्ली को प्रभावित करता है डिप्थीरिया, ठीक है। और उसके बाद, उसके बाद एक मिनट, उसके बाद इससे प्रायः पाँच वर्षों से कम उम्र के बच्चे तथा साठ वर्ष से अधिक के व्यक्ति ज़्यादा प्रभावित होते हैं डिप्थीरिया से, ठीक है। अब देखिए बार बार्डेटेला बार्डटेला पर्टुसिस बैक्टीरिया के कारण निम्नलिखित में कौन सा रोग होता है? तो ये आपका जो वूपिंग खांसी होता है, जो काली खांसी होता है, वो बार्डेटेला पर्टुसिस बीमारी बैक्टीरिया के कारण होता है। चलिए आगे देखते हैं। लौहमयता एक रोग है जो श्वास के साथ निम्न में से क्या अंदर लेने से होता है? तो ये आपका है लौह डस्ट, आयरन डस्ट को लेने से होता है। फ्लोरीन की कमी के कारण निम्न में क्या होता है? तो फ्लोरीन की कमी के कारण डेंटल कैरीज हो जाता है, ठीक है। डेंटल कैरीज जो आपका दांतों का जो क्षय होता है, जिसे कि फ्लोरोसिस भी कहा जाता है, यानी कि जो दांतों के ऊपर जो व्हाइट लेयर जिसे एनामेल कहा जाता है, वो उसका क्षरण होने लगता है फ्लोरीन की अधिक कमी के कारण, ठीक है, याद रखिएगा। आगे देखिए कहा जा रहा है किसी के आहार में संतृप्त वसा के स्थान पर असंतृप्त वसा और कार्बोहाइड्रेट का सेवन। देखिए यहाँ पर अच्छे स्वास्थ्य के लिए शरीर में फ्लोरीन या फ्लोराइड की निश्चित मात्रा आवश्यक होती है। इसकी कमी से, फ्लोरीन की कमी से डेंटल कैरीज या दंत क्षरण होता है और याद रखिएगा फ्लोरीन की अधिकता से फ्लोरोसिस होता है। याद रखिएगा फ्लोरीन की अधिकता से फ्लोरोसिस और फ्लोरीन की कमी से डेंटल कैरीज या डेंटल क्रोजन होने लगता है, ठीक है, इसे यहाँ करेक्ट कर लीजिए। किसी के आहार में संतृप्त वसा यानी कि सैचुरेटेड जो फैट होता है के स्थान पर अनसैचुरेटेड फैट और कार्बोहाइड्रेट का सेवन किसके जोखिम को कम करता है? किसके जोखिम को कम करता है? तो याद रखिएगा हार्ट डिजीज के जोखिम को कम करता है। किसी के आहार में संतृप्त वसा यानी कि सैचुरेटेड फैट के स्थान पर असंतृप्त वसा और कार्बोहाइड्रेट का सेवन हृदय रोग के जोखिम को कम करता है। असंतृप्त वसा वनस्पति और मछली के तेल आदि से प्राप्त होती है, ठीक है। किस कौन सी बीमारी प्रोटीन की गंभीर कमी के कारण होता है? तो ये जो क्वाशियोरकर है ये आपका प्रोटीन की गंभीर कमी के कारण होता है। इसके बारे में हमने पहले भी बात किया हुआ है, ठीक है। क्वाशियोरकर ऐसे बच्चे में हो सकता है जो कि बहुत कम प्रोटीन वाला भोजन करते हैं। देखिए निम्न में कौन एक संक्रामक रोग नहीं है? तो देखिए टीबी संक्रामक है, हैजा संक्रामक है, चेचक है संक्रामक है, लेकिन ये जो डायबिटीज है ये संक्रामक रोग नहीं है, ये इंसुलिन की कमी के कारण होता है। वायरस सामान्यतः किससे बने होते हैं? वायरस सामान्यतः किसके बने होते हैं? तो याद रखिएगा वायरस बने होते हैं प्रोटीन प्लस न्यूक्लिक एसिड के। किसके? प्रोटीन प्लस न्यूक्लिक एसिड के बने होते हैं वायरस, याद रखिएगा, ठीक है। आरएनए वायरस, डीएनए वायरस हमने आपको सेल में पढ़ाया हुआ है। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखते हैं विषाणुओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? विषाणुओं के अध्ययन को वायरोलॉजी कहा जाता है। विषाणुओं के अध्ययन को वायरोलॉजी, पेडोलॉजी जो है ये बच्चों के स्वभाव से संबंधित अध्ययन है, ठीक है। और उसके बाद बायोलॉजी तो आपको पता ही है, स्टडी ऑफ लिविंग बायोलॉजी और पैथोलॉजी के अंदर रोगों की जांच करी जाती है। ओरल पोलियो वैक्सीन का आविष्कार करा था अल्बर्ट साबिन ने, ठीक है। ओरल पोलियो वैक्सीन का आविष्कार अल्बर्ट साबिन ने करा था। देखिए जीवित यानी कि जीवित परंतु कमजोर पोलियो वायरस के प्रयोग से सर्वप्रथम ओरल पोलियो वैक्सीन का निर्माण 1961 में अल्बर्ट साल्विन ने किया था और मृत निष्क्रिय पोलियो वायरस को डॉक्टर जोनस साल्क द्वारा विकसित किया गया था। याद रखिएगा जोनस साल्क द्वारा जो है ये मृत पोलियो वायरस का किया गया था। पोलियो किस कारण होता है? तो पोलियो होता है विषाणु के कारण। पोलियो होता है विषाणु के कारण, वायरस के कारण, पोलियोमाइलिटिस वायरस के कारण, पोलियोमाइलिटिस वायरस के कारण। अच्छा, इसमें रोग कारक जीव का संचारण दूषित भोजन तथा जल के द्वारा होता है। याद रखिएगा, पोलियो बीमारी एक संक्रामक बीमारी है, कम्युनिकेबल बीमारी है, जो पोलियोमाइलिटिस इन्फेक्शियस डिजीज है, पोलियोमाइलिटिस विषाणु के द्वारा होता है। और कैसे? तो दूषित जब भोजन तथा जल के द्वारा। निम्नलिखित में से पोलियो की बीमारी होने का कारण क्या है? तो ये है virus, poliomyelitis virus, poliomyelitis virus, ठीक है। अब देखिए, निम्न इनमें से कौन सी एक वायरल बीमारी है? निम्न में से कौन सी एक वायरल बीमारी है? तो याद रखिए पोलियो एक वायरल बीमारी है, यानी कि वायरस से होता है, पोलियोमाइलिटिस वायरस से, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, हेपेटाइटिस किसके कारण होता है? हेपेटाइटिस वायरस के कारण होता है। किसके कारण? वायरस के कारण, याद रखिएगा, ठीक है। हेपेटाइटिस वायरस के कारण होने वाला बीमारी है। आगे देखिए, हेपेटाइटिस किसके कारण? तो वायरस के कारण होता है। इसको तो हमने भी देखा कि हेपेटाइटिस जो है वायरस के कारण होता है, ठीक है। आगे देखिए, कहा जा रहा है निम्न में कौन सा रोग फ्लेवी वायरस के कारण नहीं होता है? कौन सा रोग फ्लेवी वायरस? तो देखिए यहाँ पर हम जानते हैं पोलियोमाइलिटिस वायरस के कारण पोलियो होता है, जबकि जापानी एन्सेफेलाइटिस, पित्त ज्वर और डेंगू ये सब जो है फ्लोरी वायरस के कारण होता है, ठीक है, फ्लेवी वायरस। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो चेचक के टीके की खोज करी गई थी, याद रखिएगा, एडवर्ड जेनर के द्वारा। एडवर्ड जेनर के द्वारा चेचक के टीके की खोज करी गई थी, ठीक है। अब देखिए निम्न में किसने चेचक के टीके का आविष्कार किया? तो याद रखिएगा ये किया था एडवर्ड जेनर ने। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन का आविष्कार किया था। लुई पास्चर को आप जानते होंगे, अल्बर्ट आइंस्टाइन को भी जानते होंगे। चलिए आगे देख लेते हैं। अब कहता है किस वायरस के कारण चेचक होता है भाई साहब? किस वायरस के कारण? तो वेरियोला वायरस के कारण चेचक होता है। वेरियोला वायरस के कारण चेचक होता है, याद रखिएगा। Variola virus alpha herpes virus परिवार से संबंधित है, जिसके संक्रमण से चिकन पॉक्स रोग होता है, जबकि चेचक रोग वेरियोला वायरस के संक्रमण से होता है। शुरुआती संक्रमण के पश्चात यह वायरस सुसुप्तावस्था में चला जाता है तथा कई वर्षों के पश्चात हर्पीज जोस्टर वायरस के रूप में पुनः सक्रिय होता है वेरियोला वायरस, ठीक है, देख लीजिएगा। तो आज हम इतना ही रहने देते हैं, इतना देखिए, उसके बाद तुरंत तुरंत आपको वीडियो मिलेगा, जिससे कि आपका जल्दी ही सब कुछ समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो और दो क्लास देखिए, दो मैराथन अभी हुआ है जिसमें कि हमने बायोलॉजी के इतने पार्ट देखे हैं, और उसके बाद और दो मैराथन आएगा जिसमें कि हम पूरे बायोलॉजी को। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप लाइक जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपके शेयर लाइक करने से आपको कुछ नहीं, बस यहाँ पर ये होता है कि हमें मोटिवेशन मिलती है आपके लिए अच्छे से अच्छे कंटेंट, अच्छा एक्सप्लेनेशन देने की, मेहनत करने की। तो आपको ये करना है, बात बाकी हम अपना कर्तव्य निभाएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय।